गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जय हिंद भाई सभी को। कैसे हैं आप लोग बताइए? Good evening. थोड़ा टेक्निकल इशू था जिसकी वजह से लेट हो गया है। तो शुरुआत करते हैं आज के दिन की, आज के टॉपिक की। बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारा टॉपिक आप पढ़ने वाले हैं, बेईमान दुकानदार। बिल्कुल, अब दुकानदार जो है वो एकदम बेईमानी पे आ चुका है और उसके कंसेप्ट को आपको पढ़ना है कि कैसे वो बेईमानी करता है और कैसे लाभ जो है वो अलग-अलग तरीके से कमाता है। ये वीडियो DISHONEST SHOPKEEPER पे कंप्लीट होने वाली है। बेईमान दुकानदार के जितने भी टाइप बनते हैं, जितने भी कैटेगरी बनते हैं, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं जो पिछले चार पांच सालों में अलग-अलग परीक्षाओं में पूछे गए हैं, इस वीडियो में आप कंप्लीट हर तरह के क्वेश्चंस को लगाने वाले हैं और सभी कंसेप्ट को आप सीखेंगे। तो स्वागत है आपका इस वीडियो में। अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक, चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक की तरफ। कुछ और बात नहीं करेंगे, ठीक है, सीधा टॉपिक की तरफ मूव करते हैं और टॉपिक की तरफ मूव करके हम जानते हैं कि आज के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो question based on dishonest shopkeeper. अब देखो क्या होता है कहानी, ठीक है, दुकानदार बेईमानी कैसे करता है और कैसे बेईमानी से वो पैसे कमाता है। ठीक, तो देखो दो केसेस होते हैं। अगर मान लीजिए कि हमारा यहाँ पर मुन्ना जो है, ठीक, हमारा मुन्ना कल के दिन क्या होता है, लॉकडाउन लग जाता है, बेचारे की नौकरी चली जाती है जिस कंपनी में वो पढ़ाई करता था, नौकरी करता था जहाँ पे, ठीक है, और नौकरी चले जाने के बाद क्या होता है कि वो अब सोचता है कि देखो भाई बात ऐसी है, लॉकडाउन का समय है, तो अब जो है हम क्या कर सकते हैं, बीटेक वाले थे भैया, हम इंजीनियरिंग किए हुए थे, हमारी इंजीनियरिंग की तो चली गई नौकरी, ठीक, अब अपन क्या करते हैं, राशन का दुकान करते हैं, क्योंकि लॉकडाउन कितना भी लग जाए लेकिन राशन का दुकान कभी बंद नहीं रहता है। तो हम क्या करते हैं कि अब राशन का दुकान खोलते हैं और राशन का दुकान खोल के अपन जो है अब पैसे कमाना शुरू करते हैं बेईमानी से। ठीक, पैसे कमाना शुरू करते हैं बेईमानी से। तो अब बेईमानी से जब हमारा मुन्ना दुकान खोलेगा, ठीक है, तो उसको कितने तरीके होंगे लाभ कमाने के। पहला तरीका देखिए, दो तरीके होते हैं मेन। पहला तरीका हो जाता है हमारा कि यदि वो किसी व्यक्ति से पैसे ज्यादा ले, यदि वह किसी व्यक्ति से पैसे ज्यादा ले तो उस तरीके से लाभ कमा सकता है। या फिर ऐसे बोले कि देख तू तो मेरा भाई है, जिस रेट में मैं सामान खरीद के लेके आया हूं मैं तुम्हें उसी रेट में दूंगा।
लेकिन उसी रेट में देने के बावजूद भी दुकानदार लाभ कमा रहा है, तो सोचो कैसे कमा रहा है। तो वो क्या करता है, वजन में कमी कर देता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, ठीक। एक किलो सामान वो क्या करता है, खरीद के लेके आता है, ठीक है, और अगला कोई व्यक्ति जब उससे सामान खरीदने जाता है तो उसको एक किलो के जगह पे वो 900 ग्राम कभी दे देता है, कभी 800 ग्राम दे देता है, कभी 750 ग्राम दे देता है, और इस तरीके से कम वजन दे के उसी रेट पर वो क्या करता है, पैसे कमाता है, इसी रेट पर वो प्रॉफिट कमाता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाली है आज की वीडियो, काफी कंफ्यूजिंग भी हो सकता है अगर आप सही तरीके से पूरी वीडियो को नहीं देखते हैं तो बीच में आ जाते हैं या बीच में आप कंसेप्ट कहीं से शुरू कर देंगे तो आपको कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। अब बात करते हैं इन दो तरीकों की। तो इन्हीं दो तरीकों में अलग-अलग केसेस का इस्तेमाल करके आपको एग्जामिनर क्वेश्चन देते हैं प्री में और आपका देते हैं मेंस में। इससे एक सवाल जरूर फिक्स रहता है प्री में और मेंस में कम से कम दो सवाल रहेंगे। तो यह टॉपिक आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाली है। जो बच्चे मेंस की तैयारी करते हैं वो सबसे ज्यादा इसमें फंसते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले। तो देखो, मैंने जैसे कि कहा लाभ दो तरीके से कमाया जाता है। पहला क्या होता है कि वजन में धोखाधड़ी कर दें और दूसरा होता है जब हम रेट बढ़ा दें। अब वजन में धोखाधड़ी करेंगे तो कैसे धोखाधड़ी करेंगे वो समझिए, ठीक है। वजन में धोखाधड़ी अगर हम करते हैं तो हम कैसे करेंगे वो जानना बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर कि अगर कोई वजन में धोखाधड़ी करेगा तो कैसे धोखाधड़ी करेगा, ठीक। जैसे मानो मैंने क्या हुआ कि एक किलो यहाँ पर देखो दो तरीके से होती है। अगर हमें प्रॉफिट कमाना है, अगर हमें लाभ कमाना है तो दो तरीके से हम लाभ को कमाते हैं। पहला तरीका होता है कि हम खरीदते वक्त बेईमानी करें। किसके वक्त? खरीदते वक्त बेईमानी करते हैं। और दूसरा होता है जनाब हम बेचते वक्त बेईमानी करें, ठीक है, हम बेचते वक्त बेईमानी करें। अब बेचते वक्त में दो कैटेगरी के लोग आ जाते हैं। बेचते वक्त वो क्या करते हैं, या तो वो जो है प्राइस को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हैं या फिर वो क्वांटिटी को कम कर देते हैं, और इस तरीके से टोटल लाभ किया जाता है, टोटल लाभ कमाया जाता है। बताओ यहाँ पर क्या आपको सभी चीजें दिख रही हैं, ये वीडियो क्लियर है? ठीक है, क्लियर है ना। तो बोला गया है कि लाभ कमाने के हमारे कितने तरीके हो गए, दो तरीके। एक खरीदते वक्त बेईमानी करेंगे, दूसरा बेचते वक्त बेईमानी करेंगे। फिर बेचते वक्त में दो किस्म की बेईमानी हो जाती है, पैसे के दाम को बढ़ा दो या क्वांटिटी को कमी कर दो। तो पहला टाइप हम पढ़ेंगे कि सिर्फ हम खरीदते वक्त बेईमानी करें तो कितना होगा, दूसरा पढ़ेंगे अगर हम बेचते वक्त बेईमानी करें तो कितना होगा। फिर उसमें दो कैटेगरी को पढ़ेंगे और फिर हर कैटेगरी को मिक्स करके काफी अच्छे तरीके से बड़े-बड़े सवालों को हम लगा पाएंगे। बच्चे कह रहे हैं सर ग्रीन बोर्ड लगाइए, ठीक है भाई सब लोग ग्रीन बोर्ड लगा दिया, खुश अब, ठीक है, ग्रीन बोर्ड लगा दिया हमने। अब देखिए बात करते हैं दूसरे वाले कंसेप्ट की तरफ। सबसे पहला कंसेप्ट आपके सामने है, नोट करिए अपने कॉपी में, खरीदते वक्त बेईमानी, खरीदते वक्त बेईमानी, नोट करेंगे, खरीदते वक्त बेईमानी।
ठीक है, एक एक एग्जाम्पल को बड़े अच्छे तरीके से समझेंगे हम कि खरीदते वक्त अगर कोई बेईमानी करेगा तो कैसे करेगा। ठीक है, अब समझो यहां पर सवाल, अगर कोई खरीदते वक्त बेईमानी करता है तो कैसे बेईमानी करता है वो देखो। खरीदते वक्त बेईमानी करेगा तो कैसे करेगा, जैसे मान लो हमारी मुन्नी है, ठीक है, और मुन्नी का काम है कि बस भैया अब मुन्नी सबको लूटना जानती है और कुछ नहीं जानती। तो वो क्या करती है कि जैसे मान लो मुन्नी हमारी कहाँ रहती है, मुन्नी हमारी दिल्ली में रहती है। मुन्नी ने सोचा है अपना दुकान दिल्ली में करने को, और वो जो है अपने सामान को सोनीपत यानी हरियाणा से लेकर आती है। ठीक है, कहाँ से लेकर आती है, सोनीपत से लेकर आती है। जब ये सोनीपत के गोदाम में पहुंची तो वहां पर इसको बोला गया कि देखो वहां पर जो है एक किलो का बोरा रखा हुआ है या एक किलो वजन तुम जाओ अपना तौल के लेके चले आओ। मान लो हमारे मुन्नी को कितना लेना था, तो हमारे मुन्नी को एक किलो चीनी लेना था। कहाँ से, सोनीपत से। अब ये गई गोदाम में और देखा चुपके से कोई बेचारा देख नहीं रहा है, तो मुन्नी ने क्या किया, एक किलो के जगह पर ग्यारह सौ ग्राम उठा लिया और दुकानदार को बोला भैया ले लिया हमने एक किलो चीनी, ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं। तो एक किलो चीनी लेकर ये क्या करती है, चली जाती है। लेकिन असल में इसने कितना लिया है, तो ग्यारह सौ ग्राम इसने वहां से वजन उठाया है। अब ग्यारह सौ ग्राम इसने वजन उठा लिया और दुकानदार को पैसे कितने का दिया है, तो दुकानदार को इसने पैसे सिर्फ एक हजार ग्राम का दिया है, एक हजार ग्राम का दिया है। एक किलो में कितना ग्राम होता है, तो हजार ग्राम होता है। पैसे उठाए, सामान उठाया ग्यारह सौ ग्राम का, पैसे दिए एक हजार ग्राम का, तो मुझे बताओ लाभ कितना ग्राम का कमाएगी, तो सौ ग्राम का। यानी जब ऐसे केसेस में हमें प्रॉफिट निकालना होगा तो मुझे बताओ हजार ग्राम के पैसे दिए, उठाए सामान ग्यारह सौ ग्राम का, तो लाभ कमाया कितने का, तो हजार ग्राम का। लाभ कमाया कितने का, तो लाभ हमारा सौ ग्राम का कमाया। और कितने के ऊपर, तो जितना पैसा वो देगी उतने के ऊपर, यानी एक जीरो खत्म, तो लाभ आ जाएगा हमारा कितना, दस परसेंट का लाभ आ जाएगा। क्लियर है, कितने का लाभ आ जाएगा भाई मेरे, दस परसेंट का लाभ आ जाएगा। दस परसेंट का लाभ कब आएगा, जब वो हजार ग्राम के जगह पर ग्यारह सौ ग्राम उठा के लेके आएगी। अब मुझे बताओ, कल के दिन हमारी मुन्नी जो है हजार ग्राम के जगह पे, हजार ग्राम के जगह पे ध्यान से समझिएगा, बारह सौ ग्राम उठा के लेकर आती है, खरीदते वक्त बेईमानी करती है, बारह सौ ग्राम लेकर आती है, तो बताइए कितना परसेंट वो प्रॉफिट कमाएगी। तो आप बोलेंगे सर देखो हजार के जगह पर बारह सौ उठा के लेके आ रही है, तो लाभ की बात करते हैं तो दो सौ ग्राम का प्रॉफिट कमाती है। कितने के तरफ, तो दो सौ ग्राम का हजार के तरफ इंटू कर देंगे यहाँ सौ से दो जीरो से दो जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म, कितना हो जाएगा, बीस परसेंट का लाभ हो जाएगा। ये हमारा हो गया खरीदते वक्त बेईमानी। इसी तरीके से हजार के जगह पर तेरह सौ ग्राम लाएगी तो तीस परसेंट, हजार के जगह पर चौदह सौ ग्राम लाएगी तो चालीस परसेंट, हजार के जगह पर पंद्रह सौ ग्राम लाएगी तो पचास परसेंट। ये उसका लाभ हो जाएगा। और कैसा लाभ हो जाएगा, मैं बार बार कह रहा हूं, ये खरीदते वक्त की बेईमानी हो जाएगी। तो खरीदते वक्त की बेईमानी जो होता है वो तो बड़ा सरल होता है, बहुत आसान होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता। एक बच्चा अगर फंसता है तो वो यहाँ पर फंसता है बेचते वक्त की बेईमानी में।
और बेचते वक्त की बेईमानी में कैसे फंसता है वो देखो, ठीक है। जैसे मानो हमने कहा यहाँ पर कि हमारी जो मुन्नी है, ठीक है, मुन्नी ने क्या किया, अब देखो यहाँ पर मान लीजिए हमारे सुधांशु जी हैं, बड़े ध्यान से समझिएगा, सुधांशु जी जो हमारे वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, वो आ जाते हैं मुन्नी के दुकान के बगल में घर ले लेते हैं और देखते हैं मुन्नी बेचारी अकेले जो है वो दुकान चला रही है, तो क्यों ना चला जाए, सामान लेना तो एक बहाना है, असली तो जो बहाना है वो तो मुन्नी से बात करना है, ठीक। तो वो पहुंचते हैं मुन्नी के दुकान में और मुन्नी के दुकान में पहुंचते हैं तो मुन्नी भैया हमारी रही बनिया, उसको बात करने में इंटरेस्ट है नहीं, वो सोचती है कि आज तो इनका काटेंगे, और कैसे काटते हैं वो देखो। मुन्नी क्या करती है उनको, मुन्नी क्या करती है वो भी देखेंगे। मुन्नी हजार ग्राम के जगह पे, मुन्नी हजार ग्राम के जगह पे अगले बंदे को कितना चिपका देती है, 900 ग्राम चिपका देती है। और सुधांशु को लगता है क्या बात है भैया, बहुत बढ़िया, ठीक है, मुन्नी से बात भी हो गई, सामान भी ले लिया, लेकिन उनको पता चलता नहीं है कि उनका कट चुका है। अब यहां पर मुन्नी कितना लाभ कमाएगी, जिस रेट में उसने सामान को खरीदा है उतने ही रेट में उसने सामान को बेचा है, अभी रेट नहीं बढ़ाया है, अभी रेट नहीं बढ़ाया है। सिंपल सा एक कहा है, जो रेट खरीदने का है वही रेट बेचने का है, ठीक है, लेकिन हजार ग्राम के जगह पे वो जो है 900 ग्राम देती है वजन को, तो बताओ लाभ कितने का होगा। अब आप क्या बोलोगे यहाँ पर, आप बोलोगे सर प्रॉफिट देखो, हजार के जगह पर 900 ग्राम दिया, यानी 100 ग्राम का प्रॉफिट कितने के ऊपर, हजार के ऊपर, और इंटू क्या करते हो, 100 करते हो, करते हो, आता है उत्तर 10%, और ये 10% जो है आपका गलत है, अगर आप 10% निकाल रहे हो तो ये जीवन की सबसे बड़ी भूल है, ठीक है, ये जीवन की हमारी सबसे बड़ी भूल है, इस बात का ध्यान रखेंगे। यही तो गलती एक बच्चा करता है, यही तो गलती एक बच्चा करता है, 10% नहीं आएगा, 10% आंसर नहीं आएगा। अब आंसर क्या आएगा वो समझो। अब बन जाओ आप अपने नजरिए में एक दुकानदार, एक पल के लिए आप दुकानदार बन जाओ और आप इस दुकानदार के कंसेप्ट को समझो। मेरा दावा है इस वीडियो को देखने के बाद आज के बाद कभी भी बेईमान दुकानदार का एक भी सवाल आपका ना छूटेगा और ना ही गलत होगा, इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो, ठीक है। अब समझो, मान लो मैं दुकानदार हूं, एक दुकानदार की नजरिए से सोचो, मान लो कि मैं एक दुकानदार हूं, अगला बंदा मेरे पास आया और उसने मुझे हजार ग्राम के पैसे दिए और मैंने उसको कितना दिया, तो 900 ग्राम मैंने उसको वजन दिया है। मैंने कितना दिया है, 900 ग्राम। अब मान लो मेरा ये दुकान है, मेरा ये गोदाम है, और इस गोदाम में क्या होता है, समझना मेरी बात को, आप ऐसे समझो, इस गोदाम में क्या होता है, तो इस गोदाम में कुल मिलाकर 1 2 3 4 5 6 7 8 और मान लो 10 पैकेट रखे हुए हैं। मैं ऐसे बोलता हूं, इस गोदाम में मान लीजिए मेरे पास 10 पैकेट रखे हुए हैं, एक व्यक्ति आता है और मैं सिर्फ उसको 9 पैकेट देता हूं, 3 4 5 6 7 8 और 9, मैंने उसको सिर्फ 9 पैकेट दिए। अगले से मैंने 10 पैकेट का पैसा लिया, कितने पैकेट का पैसा लिया, 10 पैकेट का पैसा लिया और मैंने उसको सिर्फ 9 पैकेट दिए हैं। मैंने कितने पैकेट दिए हैं, 9 पैकेट दिए हैं। अब कल के दिन मुझे अगर प्रॉफिट कमाना होगा तो कैसे कमाऊंगा, तो आप समझना, मैंने क्या कहा, एक दुकानदार बन जाओ, सिर्फ एक दुकानदार बन जाओ। तो आप बोलोगे कि आपने डीलिंग, सबसे बड़ी बात है यहां पर डीलिंग शब्द का, कि आपने डीलिंग 10 पैकेट पर किया है, आपने डीलिंग 9 पैकेट पर किया है।
एक वक्त ऐसे समझिए, मान लीजिए आपके दुकान में दस पैकेट था, आपने इसमें से नौ पैकेट दे दिया, आपने इसमें से नौ पैकेट दे दिया, तो एक पैकेट मान लो ये वाला पैकेट, एक पैकेट आपके दुकान में अभी भी लाभ के तौर पर रखा हुआ है, तो यही पैकेट जो है, यही पैकेट आपका प्रॉफिट है। इसी का तो पैसा आपने अगले से ले लिया और उसके जगह पर आपने उसको सामान नहीं दिया, यानी प्रॉफिट जो हुआ है वो तो एक पैकेट का हुआ है, लेकिन कितने के ऊपर? तो जितना आर्टिकल हम देंगे, या यूँ बोलिए कि प्रॉफिट किस पर होता है, तो प्रॉफिट होता है कॉस्ट प्राइस पर, यानी जितने पैसे पर हम उस सामान को खरीदते हैं। और अगर हमने अगले को नौ पैकेट दिया है तो खरीदा भी नौ ही पैकेट होगा, यानी एक का लाभ नौ पैकेट के ऊपर, यानी एक बटे नौ इंटू हम करते हैं यहां पर सौ परसेंट, वो आता है ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट। मेरी बात को समझ गए आप? नहीं समझ गए? यहां पर दस नहीं करेंगे, टोटल पर लाभ थोड़ी कमा रहे हैं, लाभ तो उस पर कमा रहे हैं जिस पर हमने डीलिंग किया है। अगर हम अगले को नौ पैकेट देते हैं तो नौ पैकेट पर ही लाभ कमाते हैं। मैं बार बार कह रहा हूं, ये वीडियो को जो भी स्टूडेंट देख लेगा उसका DISHONEST SHOPKEEPER क्लियर हो जाएगा, उसके दो नंबर प्री में, चार नंबर मेंस में क्लियर है, इस बात का ध्यान दो। कंप्लीट वीडियो है, पूरी वीडियो है, तो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। फिर से मेरी बात को समझिए, अगर मेरे पास मान लो पंद्रह पैकेट हैं और पंद्रह पैकेट के जगह पर मैंने कल किसी को कितना पैकेट चिपका दिया, मान लो ग्यारह पैकेट चिपका दिया, ग्यारह पैकेट चिपका दिया, और पैसे मैंने कितने के लिए, तो पैसे मैंने पंद्रह पैकेट के लिए, लेकिन दिया कितना, सिर्फ ग्यारह पैकेट दिया। तो मुझसे पूछेगा प्रॉफिट का परसेंटेज बताओ बेटा कितना होगा, तो बोलोगे सर चार पैकेट आप उसको कम दिए हैं, यानी चार पैकेट का पैसा कमाए हैं, और चार पैकेट का पैसा ग्यारह पैकेट पर कमाएंगे, कितना पर, ग्यारह पैकेट पर, यानी चार बटे ग्यारह इंटू सौ कर देंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसी तरीके से हमारी बेचारी मुन्नी है, बेचारी कहां से हो गई, हजार ग्राम के पैसे लिए उसने सुधांशु से, कितने लिए, हजार ग्राम के पैसे लिए, और मान लो कल के दिन वो साढ़े सात सौ ग्राम ही देती है हमारे सुधांशु को, सुधांशु का जहां पर कट जाता है, तो पूछा जाता है यहां पर मेरे भाई की बताओ मुन्नी का प्रॉफिट कितने का हुआ, तो आप बोलेंगे सर प्रॉफिट जो हुआ है वो कितने का, हजार में से साढ़े सात सौ घटाइए तो ढाई सौ ग्राम का प्रॉफिट, हजार में से ढाई सौ घटाइए ढाई सौ ग्राम का प्रॉफिट हो गया, और कितने के ऊपर हो गया तो ढाई सौ ग्राम का प्रॉफिट साढ़े सात सौ ग्राम के ऊपर काटेंगे तो आ जाएगा एक बटे तीन, और एक बटे तीन को जब आप सौ से गुना करते हैं तो कितना आता है, तैंतीस सही एक बटे तीन। ठीक है, समझ में आ गया बात, तैंतीस सही एक बटे तीन। बहुत अच्छे। आज की जो वीडियो है उसमें हर तरह के सवाल मैं कराऊंगा, लेकिन सवाल के तरीके अलग अलग होंगे, लेकिन आंसर देने का जो तरीका होगा ना मेरे भाई वो सेम होगा। आंसर आप एक ही मेथड से करोगे, आपके मेथड में बदलवाने वाला नहीं हूं। एक ऐसा मेथड सिखाऊंगा आपको जिससे हर तरह के सवाल को आप कर सकते हो, यकीन मानिए हर तरह के सवाल को। और उस मेथड का नाम है रेशियो मेथड। उस मेथड का नाम है क्या, रेशियो मेथड दोबारा से समझेंगे। क्या हो गया नाम हमारा? रेशियो मेथड। अब रेशियो मेथड से आप सवालों को लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखो बहुत महत्वपूर्ण है जानना कि रेशियो मेथड से सवाल हम कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहला टाइप रेशियो मेथड में आप सीखिए खरीदते वक्त बेईमानी को लिखा कैसे जाता है। खरीदते वक्त बेईमानी को लिखा कैसे जाता है, फिर आप समझेंगे बेचते वक्त बेईमानी को कैसे लिखेंगे। खरीदते वक्त बेईमानी, दोनों केस समझ गए ना मेरे भाई। दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं है जो आपको ये टॉपिक को समझने से रोक पाएगी। तो खरीदते वक्त बेईमानी की बात करते हैं। देखो लाभ कैसे कमाते हो, तो लाभ सीपी और एसपी के रेशियो से ही कमाते हो। कल के दिन मैंने कह दिया बताओ प्रॉफिट का परसेंटेज कितना होगा। प्रॉफिट का परसेंट कैसे निकालोगे, जब आपको आपका क्रय मूल्य पता होगा और आपको आपका विक्रय मूल्य पता होगा। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य पता ही नहीं है तो कैसे बताओगे, नहीं बताओगे। तो वही तरीके से मैंने आपसे कहा कल के दिन मान लो कि कोई व्यक्ति है, ठीक है, हजार ग्राम की जगह पर, हजार ग्राम की जगह पर खरीदते वक्त वो 1200 ग्राम लेकर आता है, यानी खरीदेगा वो हजार और वही हजार ग्राम को ले जाकर कहीं पर 1200 ग्राम में बेच देगा। तो आप बोलोगे सर इसका रेशियो पांच अनुपात छह का है, कितने का लाभ, एक का लाभ कितने के ऊपर, पांच के ऊपर, तो एक बटे पांच इंटू सौ, इस हिसाब से आपका आता है बीस परसेंट। मेरी बात को समझे, उस केस में जब भी आप खरीदेंगे, जब भी आप खरीदेंगे तो क्या होगा, खरीदते वक्त हमेशा हजार ग्राम रखेंगे और बेचने के वक्त क्या हो जाएगा, बारह सौ ग्राम, तेरह सौ ग्राम, चौदह सौ ग्राम। जैसे खरीदते वक्त मैंने हजार के जगह पर पंद्रह सौ लेकर आ गया, तो जो मैंने पैसा दिया, जो मेरा सीपी था वो तो हजार ग्राम ही था, लेकिन उसी वस्तु को ले जाके मैं मार्केट में कहीं बेचूंगा तो मैं बारह सौ रुपए में बेचूंगा, मैं तेरह सौ रुपए में बेचूंगा, मैं चौदह सौ रुपए में बेचूंगा। खरीदा मैंने हजार में, बेचेंगे बारह सौ में, यानी बीस परसेंट का प्रॉफिट। ये हम तरीका क्या होता है, ये हमारा बेईमानी होता है खरीदते वक्त का, लेकिन इसका रिवर्स हो जाता है बेचते वक्त में। और बेचते वक्त क्या होता है वो देख लो, जहां पर बच्चे को सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, जहां पर बच्चे को सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, लेकिन वो कंफ्यूजन आज के इस वीडियो के बाद आपकी मैं दूर कर देने वाला हूं, समझिएगा। अब बेचते वक्त में क्या होता है, जैसा कि मैंने कहा हम लिखते हैं सीपी, फिर हम लिखते हैं क्या लिखते हैं, एसपी लिखते हैं। अब मान लो कि हमारी मुन्नी है, ठीक है, मुन्नी ने क्या किया सुधांशु जी को, यहां पर मुन्नी ने क्या किया सुधांशु जी को हजार ग्राम के जगह पे 900 ग्राम चिपका दिया और बोल दिया कि देखो बात ऐसी है, तुम दिखने में बड़े स्मार्ट हो, सुंदर हो, ठीक है, और आराम से सामान ले जाओ। सुधांशु जी इसी बात पे इतने फिदा हो गए क्योंकि जीवन में कभी उनको किसी ने बोला नहीं था, ठीक है, कि तुम स्मार्ट दिखते हो। अब बेचारे इतने खुश हो गए कि उन्होंने चेक भी नहीं किया कि नौ सौ ग्राम मिला है। तो इसमें क्या किया कि मुन्नी ने अपना फायदा कमा लिया। अब वही फायदे को मुझे अगर यहां पर लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, वही फायदे को लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो समझना मेरी बात को। ये हजार रुपए क्या है, तो ये हजार रुपए मुन्नी ने पैसे लिए हैं, अगले बंदे से पैसा लिया है और उसको दिया कितना है, तो 900 ग्राम। यानी खुद के जेब से मुन्नी के कितने लगे हैं, खुद के जेब से 900 ग्राम लगे हैं। और जो खुद के जेब से लगता है उसको क्या बोलते हैं, कॉस्ट प्राइस बोलते हैं। यानी कॉस्ट प्राइस में कितना लिखेंगे तो 900 ग्राम लिखेंगे। कॉस्ट प्राइस में कितना लिखेंगे मेरे भाई, तो 900 ग्राम। और बेचा है सामान कितने में, तो हजार ग्राम का पैसा लिया है। अगर एक ग्राम की कीमत एक रुपए तो हजार ग्राम की कीमत कितनी हो जाएगी, हजार रुपए। कॉस्ट प्राइस का मतलब वो होता है जो दुकानदार अपने जेब से लगाता है।
सेलिंग प्राइस का मतलब वो होता है जिस पर दुकानदार बेचता है। तो अपने जेब से लगाए 900 ग्राम, बेचा कितने में? हजार में। फायदा कितने का कमाया बताओ। तो बोलोगे सर प्रॉफिट जो हुआ है कितने ग्राम का, काटो इसको। 9 के सामान को 10 में बेचते हो यानी एक का फायदा कितने के ऊपर, 9 के ऊपर, तो एक बटे नौ इंटू सौ परसेंट, एक बटे नौ इंटू सौ यानी ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट, ये आपका हो जाएगा बेचते वक्त बेईमानी। लिखना आना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिखना नहीं आएगा तो कहानी गड़बड़ हो जाएगी। तो कुछ सवाल आप सभी के लिए ताकि आप इस पर अच्छे से प्रैक्टिस कर सके, फिर हम अच्छे सवाल, अच्छे लेवल के सवालों की तरफ बढ़ेंगे। ठीक है, तो सवाल सबसे पहले आपके सामने है कि कोई बेईमान व्यापारी वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, पर वह एक किलोग्राम भार की जगह पर साढ़े नौ सौ ग्राम का इस्तेमाल करता है, तो बताओ उसे कितना प्रतिशत का मुनाफा हुआ। मैं बार बार कह रहा हूं यह वीडियो कंप्लीट है, DISHONEST SHOPKEEPER के ऊपर हर टाइप को कवर अप कर रही है, तो इस अकेले वीडियो को देख लिया तो ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाएगा, इसलिए वीडियो को हर जगह पे जरूर शेयर करें। ठीक है, तो चलिए इस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। क्या क्या बोला गया है समझिएगा मेरी बात को। बोला गया हजार, देखो एक किलो के जगह पे अगले ने कितना चिपकाया, 950 ग्राम। मैंने क्या कहा, खरीदते वक्त की बेईमानी है कि बेचते वक्त की? पहले तो सवाल को पकड़ो। तो सर बेचते वक्त की बेईमानी है, यानी यहां पर हम लिखेंगे सीपी और यहां पर क्या लिखेंगे, एसपी लिखेंगे। ठीक है, आप बताइए कि उसने कितने ग्राम के पैसे लिए हैं, तो बोलोगे सर उसने जो है एक किलो के पैसे लिए हैं और दिया कितना है, साढ़े नौ सौ ग्राम दिया है। जितना मैं वजन किसी को दूंगा यानी उतने ही मेरे जेब से लागत थी, यानी दुकानदार का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो बोलोगे सर पचास, नौ सौ पचास। और सेलिंग बेचा कितने में, तो हजार ग्राम में। बेचा कितने में, हजार ग्राम में। आप काट लो इसको, इसको काट लो भैया। ठीक है, अब बोलोगे यहां पर प्रॉफिट की बात, तो देखो पंचानवे रुपए के सामान को सौ रुपए में बेचते हो, या ऐसा भी कर सकते हो पंचानवे के सामान को सौ में बेचते हो, फायदा कितने का, पांच का। कितने के ऊपर, पंचानवे के ऊपर, तो पांच बटे पंचानवे इंटू क्या करोगे, सौ करोगे। पांच बटे पंचानवे कितने के बराबर, एक बटे उन्नीस के बराबर, और एक बटे उन्नीस को सौ से करोगे, प्रतिशत में बदलोगे तो five point two six percent आएगा, यानी option number B for Baahubali जो होगा वो करेक्ट होगा। एक बटे उन्नीस का प्रतिशत याद रखना है कि एक बटे उन्नीस कितना होता है, तो एक बटे उन्नीस फाइव पॉइंट टू सिक्स परसेंट। या आप ऐसे भी यहीं पर कर सकते हो, सीधा सा बात है कि पंचानवे को भी और सौ को भी काटो, पांच से काटोगे उन्नीस बार में, पांच से काटोगे बीस बार में। उन्नीस रुपए के सामान को बीस में बेचते हो तो प्रॉफिट कितने का होगा, प्रॉफिट एक रुपए का, कितने के ऊपर, उन्नीस के ऊपर, एक बटे उन्नीस इंटू सौ यानी ग्यारह सही, सॉरी 5.26% आपका ऐसे भी आंसर आ जाएगा। चलिए अगला सवाल का आंसर दीजिए। अगला सवाल सेम आपके सामने, बढ़िया। अब हर किसी का आंसर आना चाहिए, सिर्फ कुछ लोगों का नहीं, सभी का आंसर आना चाहिए। डॉली <clears throat> महतो, श्रेया चौहान, सबकी मुन्नी, पुरुषोत्तम, नयन मन्नी, चलिए आंसर बताइए। अब कोई व्यक्ति एक किलो के जगह पे साढ़े सात सौ ग्राम दे रहा है, अब हमारी मुन्नी जो है वो एक किलो के जगह पर साढ़े सात सौ ग्राम देती है, बताओ लाभ कितना का कमाएगी, लाभ कितना कमाएगी वो बता दीजिए जल्दी से। एक किलो के जगह पर वो साढ़े सात सौ ग्राम दे रही है, एक किलो के जगह पे वो साढ़े सात सौ ग्राम दे रही है, लाभ बताइए लाभ कितने का होगा।
ठीक है, कल का PDF नहीं मिला है, कोई बात नहीं मेरे भाई, कल का और आज का एक ही साथ PDF अपलोड करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक किलो के जगह पे साढ़े सात सौ ग्राम कैसे लिखेंगे, सीपी यहां पर लिखेंगे और यहां पर क्या लिखेंगे, एसपी। यकीन मानिए एक इकलौता ऐसा मेथड मैं बताऊंगा आपको अभी, रेशियो मेथड, हर तरह के सवाल को आप कर पाएंगे, हर तरह के सवाल को। ठीक है, तो सीपी हमारा कितना है, तो बोलेंगे सर सीपी में जितना हम देते हैं ना उतना ही लिखते हैं, यानी सीपी में साढ़े सात सौ ग्राम दिए हैं तो साढ़े सात सौ ग्राम लिखेंगे, और एसपी में जितने का पैसा उसूल लिया है ना सामने वाले से पागल बना के उतना लिखेंगे। कितना का पैसा लिए हो, एक किलो का पैसा लिए हो ना, तो यहां पर एक किलो का लिखोगे। ये ग्राम में है तो इसको भी ग्राम में लिखो। समझ में आ गई बात। अब देखो यहां पर ये किस अनुपात में है, तो बोलोगे सर ये तीन अनुपात चार में है। कितने अनुपात में, तीन अनुपात चार में। तो प्रॉफिट की बात करेंगे, तीन रुपए के सामान को चार में बेचे हो, एक का लाभ कितने के ऊपर, तीन के ऊपर, एक बटे तीन कितना होता है बालक बता दो जल्दी से, तो तैंतीस सही एक बटे तीन होता है। कितना होता है मेरे भाई, तैंतीस सही एक बटे तीन, यानी option number D, D for दिल मांगे मोर। चलो अगला सवाल जल्दी से बता दो, अब मुंह जबानी बता दो, पेन उठाने की भी जरूरत ना पड़े, पेन उठाने की भी जरूरत ना पड़े, और इस सवाल का आंसर एक सेकंड में दे दीजिए। चलिए, मैंने आपको क्या कहा कि कोई व्यक्ति अब एक किलो के जगह पर 800 ग्राम देता है, एक किलो के जगह पर 800। अगला सवाल मैं एकदम घुमा दूंगा आप सभी के लिए और कंफ्यूज हो जाएंगे आप लोग, आंसर नहीं दे पाएंगे, इस बात का ध्यान रखना। तो कंसेप्ट पर काम करना कि मैं डेटा भी बदल दूं तो कंफ्यूज ना हो। फिलहाल इस सवाल का आंसर दो, एक किलो के जगह पर 800 ग्राम, कितने का फायदा, तो बोलोगे सर 200 ग्राम का फायदा, कितने के ऊपर, 800 के ऊपर, यानी 200 ग्राम का फायदा 800 के ऊपर, एक बटे चार, और एक बटे चार कितना होता है, 25% होता है। ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा, इस बात का ध्यान रखो। चलो अगला सवाल देखो। अब अगला सवाल थोड़ा सा बदला है, लेकिन याद रखना बबुआ एक्सीडेंट हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। सवाल में देखो, सवाल में क्या बदल दिया। अब हमने आपको यह कहा कि कोई बेईमान व्यापारी वस्तु को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा तो करता है, परंतु वह 900 ग्राम भार की जगह पर 800 ग्राम भार का इस्तेमाल करता है। 900 के जगह पर 800 ग्राम के भार का इस्तेमाल करता है। देखो एक किलो नहीं कहा मैंने, इस बात को समझना, 800 ग्राम दे तो रहा है लेकिन 800 ग्राम एक किलो के जगह पर नहीं, 900 ग्राम की जगह पे। ये वर्ड यहां पर बदल गया, 800 ग्राम दे रहा है लेकिन एक किलो के जगह पर नहीं, 900 ग्राम के जगह पे। तो बताओ लाभ कितने का होगा। मतलब यूं समझ लो मैं एक व्यापारी, आप मुझसे आए कि भैया हमको 900 ग्राम दाल दीजिए, हमारे मन में चोर बैठा है, हम तो आपसे पैसा कमाना चाहते हैं, आपको लूटना चाहते हैं, तो हम 900 ग्राम ना देकर हम अगर 700 ग्राम आपको देते हैं तो बताओ हमको लाभ जो होगा वो कितने का होगा। कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैंने आपको क्या कहा, मैंने कहा एग्जामिनर को बदलने दो, वो जितना बदल रहा है रंग, आप अपने कंसेप्ट को बस मत बदलना। ठीक है, बदल जाना तुम सावन की तरह, लेकिन हम नहीं बदलेंगे पत्थर की तरह, बस इतनी सी बात है। ठीक है, तो बदलने दो एग्जामिनर को, कोई दिक्कत नहीं है। 800 ग्राम उसने जो है वो दिया है, कितने के जगह पे, 900 ग्राम के जगह पर। जितना वजन वो देता है ना दुकानदार किसी भी सामान को, किसी भी कस्टमर को, तो यानी उसने अपने जेब से उतने ही लगाए हैं।
अगर इसने 800 ग्राम दिया है तो मतलब इसका जो खरीद था वो 800 ग्राम का ही था, ठीक है। और उसने बेचा कितने के जगह पर है, तो 900 ग्राम के जगह पर, तो 900 ग्राम उसका क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा भाई, क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगा। मेरे जगह पर दोबारा समझिए, मान लो मैं किसी को 800 ग्राम देता हूं, यानी मैंने अपने जेब से 800 ग्राम के पैसे लगाए हैं, ठीक है। और अगले से मैंने एक किलो का पैसा ले लिया, 1200 ग्राम का पैसा ले लिया, 900 ग्राम का पैसा ले लिया, यानी वो मेरा सेलिंग प्राइस है, वो मेरे सेलिंग प्राइस में आएगा। आप इसको काटो जरा, दोनों जीरो से दो जीरो खत्म, यानी आठ रुपए के सामान को नौ में बेचे हो तो प्रॉफिट कितने का, प्रॉफिट एक का, कितने के ऊपर, आठ के ऊपर, एक बटे आठ इंटू सौ करिए, आंसर कितना आ गया, एक बटे आठ कितना होता है, साढ़े बारह परसेंट। बता दो एक बटे आठ कितना होता है, साढ़े बारह, यानी ऑप्शन नंबर ए। आओ कभी हवेली पे। चलो अगला सवाल सेम तरीके से, 700 ग्राम दिया है किसी को 900 ग्राम के जगह पे, 700 ग्राम आपने दिया है और पैसे कितने के लिए, 900 ग्राम के, बता दीजिए लाभ कितने का होगा। तो बोलेंगे सर देखो एक सेकंड का तो आंसर है, सीपी यहां पर देखो फायदा कितने का कमाए हैं सर, 200 ग्राम का, कितने के ऊपर कमाए हैं, 700 के ऊपर, 200 बटे सात सौ, एक बटे सात कितना होता है, 14 सही दो बटे सात, हमें तो दो बटे सात बताना है, यानी 28 सही चार बटे सात परसेंट। ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो क्या होगा, नन ऑफ दीज होगा मेरे भाई। ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो क्या होगा, नन ऑफ दीज. 700 900 यानी 200 का फायदा 700 के ऊपर 28 सही चार बटे सात। अगला आ जाइए, अगला सवाल फिर से बदल दिया ताकि आपका एक्सीडेंट हो, आप फंसे सवाल में, आप फंसे, लेकिन आपको फंसना नहीं है। सोचिए यहां पर, अब दुकानदार जो है वो पैसे लेता है कितने के, तो 1200 ग्राम के, और अगले को वजन चिपकाता है कितना, 800 ग्राम का। बेईमानी का लेवल देखो कैसे बढ़ रहा है, बेईमानी का लेवल देखो कैसे बढ़ रहा है। 1200 के जगह पर 800 ग्राम दिया जा रहा है, बताइए गेन परसेंट कितने का होगा। वीडियो को लाइक जरूर करेंगे मेरे भाई, ठीक है, आपके लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है। लाइक करते रहिए, ठोकते रहिए, और शेयर मन करे, दिल करे, एकदम लगे कि हाँ भैया कंटेंट में दम है, मजा आ रहा है पढ़ने में, तो शेयर करते रहिए, ठीक है। बिल्कुल शेयर करना आपका हक बनता है, ये आपका जो है गुरु दक्षिणा होगा हमारे लिए। हर जगह पर वीडियो को शेयर करिए, हर जगह पर, कमी नहीं रहनी चाहिए। अगर मैं अपने रात अपने दिन को एक कर सकता हूं, मैं आपके लिए एक एक क्वेश्चन को टाइप करके ला सकता हूं, तो उसके बदले में आपको कोई रुपए तो नहीं देने, बस करना है तो एक आपको शेयर, ठीक है। अगर मैं फ्री में इस खर्चे में इस स्टूडियो में आपको पढ़ा रहा हूं, फ्री में आपके लिए टाइप करवा के लेके आ रहा हूं, फ्री में इतना कुछ कर रहा हूं, तो आपसे बस एक ही चीज की डिमांड है, वो है शेयर। हर जगह पे शेयर कर दीजिए। चलिए तो देखिए यहां पर पैसे कितने के लिए, तो 1200 ग्राम के, और दिया कितना सामान, 800 ग्राम का दिया, तो गेन परसेंट कितने का होगा, तो सिंपल यहां पर बोलेंगे भैया ये हमारा सीपी है और ये हमारा एसपी है। अगले को जितना वजन हम चिपकाते हैं वो हमारे जेब से लगता है, यानी सीपी के जगह पर कितना रखेंगे, 800 ग्राम, और एसपी का मतलब जितने का पैसा हमने लिया है, यानी कितने का पैसा लिया है, 1200 ग्राम का। रेशियो क्या हो गया, तो दो अनुपात तीन, दो रुपए के सामान को तीन में बेचते हो, फायदा कितने का, एक का, कितने के ऊपर, दो के ऊपर। एक का फायदा मेरे भाई दो के ऊपर, एक बटे दो इंटू सौ कितना हो जाएगा, पचास परसेंट। बताओ इससे भी जीरो टू हीरो कंटेंट मिलेगा क्या आपको?
बताइए 50 परसेंट जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं भाई, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। एक और सवाल बड़ा शानदार, इसी तरीके से अब देखो अगला सवाल आपके ऊपर क्या है, ठीक है। कोई बेईमान दुकानदार अपनी लागत मूल्य पर अपने माल को बेचने का वादा करता है, लेकिन वह 30% कम वजन देता है। कुछ ऐसे भी भाषा का इस्तेमाल किया जाता है, ऐसे भाषा जो है ये क्वेश्चंस आए हैं आपके रेलवे में, और रेलवे में ऐसे सवाल पूछे गए हैं रेलवे के एग्जाम्स में कि भैया एक दुकानदार है, उसके नियत में खोट है, और उसके नियत में खोट है तो वो क्या करता है, किसी को कम वजन देने का कहता है कि हम तुमको कम वजन देंगे, लेकिन वह तीस परसेंट कम वजन का इस्तेमाल करता है, तीस परसेंट कम वजन का इस्तेमाल करता है। उस केस में बताइए कि उसको लाभ कितने का होगा। अगर तीस परसेंट कम वजन का इस्तेमाल करता है तो क्या उत्तर तीस होगा? क्या होगा उत्तर बता दो जल्दी से, ठीक है, क्या होगा उत्तर बता दीजिए जल्दी से। तो साफ तौर पर आप बोलेंगे सर तीस परसेंट कम वजन, देखो तीस को बट्टे में तोड़ो, बट्टे में तोड़ोगे तो बोलोगे यहां पर वो तीन की कमी करेगा, वो तीन की कमी करेगा, वो ऐसा दुकानदार है कि पैसे लेगा दस रुपए का और बेचेगा हमको तीन कम। यानी अगर हम यहां पर सीपी और एसपी का रेशियो लिखे तो क्या होगा मेरे भाई समझना, उसने पैसे लिए मुझसे दस रुपया का, उसने पैसे लिए मुझसे दस किलो का, ऐसे समझ लो उसने पैसे लिए दस किलो का, लेकिन दस में तीन कम चिपकाया, यानी सामान दिया कितना तो सात दिया, ठीक है, दिया कितना तो सात दिया, मेरी बात को समझ रहे हो, दिया कितना तो सात दिया। यानी जब हमसे प्रॉफिट पूछा जाएगा तो प्रॉफिट कितने का कमाएगा, तीन का, कितने के ऊपर, सात के ऊपर। एक बटे सात कितना होता है बता दो, तो एक बटे सात चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत में होता है, तो एक बटे सात का इतना परसेंट तो तीन बटे सात का कितना हो जाएगा, चौदह का तीन गुना हो जाएगा बयालीस, दो का तीन गुना हो जाएगा छह, चौदह सही सॉरी बयालीस सही छह बटे सात, बयालीस सही छह बटे सात। क्या बयालीस पॉइंट सिक्स सिक्स हो सकता है? तो बयालीस पॉइंट सिक्स सिक्स नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? छह बटे सात को देखो, छह बटे सात को बट्टे में बदलो, मान लो छह को साठ बना दो तो सात अठे कितना हो जाएगा, सात अठे छप्पन हो जाएगा, फिर चालीस हो जाएगा, सात बटे पैंतीस हो जाएगा, यानी फोर्टी टू पॉइंट एट फाइव आएगा। और फोर्टी टू पॉइंट एट फाइव जो है मेरे भाई, इस बात का ध्यान रखो, ये 42.66 है तो आपका आंसर नन ऑफ these होगा, ना कि ऑप्शन नंबर सी। बहुत बच्चे गलती कर बैठे हैं यहाँ पे, बहुत बच्चों ने आंसर सी दिया और मैं जान रहा था कि आप आंसर सी दोगे और फंसोगे। अरे भैया 0.66 कब आता है? 0.66 तब आता है जब दो बटे तीन होता है, दो बटे तीन का मान 0.66 होता है। कैसे भूल गए तुम, एक बात बताओ, 0.66 का मान दो बटे तीन होता है, ठीक है, और यहां पर छह बटे सात दिया हुआ है, ठीक, बयालीस देखते जो है टिक मार दिए सीधा ऑप्शन नंबर सी में। इसे थोड़ी होता है, एग्जामिनर पागल है जो तुमको पास पास का ऑप्शन दिए हुए है, वो तो चाहता है कि तुम्हारी नौकरी जाए और नौकरी वो अपने प्यारे से दामाद को दे। समझ रहे हो इस बात को, तो ध्यान रखो इस बात को, गलती नहीं करना है। तीस परसेंट कम वजन का मतलब क्या हुआ, पैसे लिए कितने के, दस के, और दस के जगह पर सात ग्राम दिया, यानी फायदा कितने का कमाया, तीन का, कितने के ऊपर, सात के ऊपर, तीन बटे सात, एक बटे सात इतना परसेंट तो तीन बटे सात इतना परसेंट हमारा उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल सेम आपके लिए, चलो बता दो जल्दी से, ठीक है। अगला सवाल सेम हो गया कि यहां पर अब क्या बोलता है कि वह 40 परसेंट कम वजन देता है, 40 परसेंट लेस वेट देगा, तो बताओ प्रॉफिट कितने का होगा।
40 परसेंट लेस वेट होगा तो प्रॉफिट कितने का होगा बता दीजिए। एकदम सिंपल सरल क्वेश्चन। तो आप बोलेंगे सर देखो ये हम क्या लिखेंगे सीपी, दूसरा क्या लिखेंगे एसपी। 40 परसेंट को जब हम बट्टे में तोड़ेंगे तो आएगा सर चार बटे दस, यानी दस रुपए के जगह पर चार ग्राम कम दिए हैं तो हम सेलिंग प्राइस तो हमेशा लिखेंगे दस, क्योंकि सामान बेचा कितने में तो दस में, और खरीदा कितने में था दस में चार की कमी यानी छह में खरीदा था। तो प्रॉफिट की बात करें तो कितने का प्रॉफिट हुआ है चार का, कितने के ऊपर छह के ऊपर, चार बटे छह इंटू क्या करोगे सौ करोगे। चार बटे छह का मतलब कितना हो गया मेरे भाई, यहीं से रेशियो ले लो ना, दो से काटो तो तीन बार में कटेगा पांच में, तीन का सामान पांच में, दो का फायदा कितने के ऊपर तीन के ऊपर, एक बटे तीन कितना होता है तो एक बटे तीन तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट होगा, तो इसका दोगुना करना है यानी sixty six point six six percent, option number जो डी है वो करेक्ट आंसर है। समझ में आ गया मेरा बात या नहीं आ गया बताओ जल्दी से। 40 परसेंट कम वजन यानी 10 में 4 की कमी, पैसे लिए कितने के तो पैसे लिए 10 के और लगाया जेब से कितना 6, तो लाभ हम इस तरीके से कमा पाएंगे। चलो अगला सवाल देखो सेम तरीके से, अब एक सेकंड में मुझे आंसर चाहिए, एक सेकंड में, एक सेकंड में आंसर दे दीजिए मुझे। चलिए 25 परसेंट कम वजन दे रहा है, 25 परसेंट कम वजन दे रहा है बता दो, तो 25 परसेंट कम वजन दे रहा है तो क्या होगा उत्तर, 25 परसेंट कम वजन दे रहा है तो उत्तर क्या होगा? बोलोगे सर देखो कोई बात नहीं, सीधा सीपी लिखो जल्दी से, एसपी लिखो। बात करते हैं 25 परसेंट कम वजन का मतलब 25 का बट्टा कितने का, एक बटे चार का, पैसा लिया चार का, दिया कितना तीन, फायदा कितने का एक का, कितने के ऊपर तीन के ऊपर, एक बटे तीन कितना हो जाएगा तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट। ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ गया बात, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट, एक बटे तीन यानी तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट का प्रॉफिट। चलो अगला सवाल देखो। अब अगला सवाल थोड़ा सा ऊपर लेवल का कर दिया हमने ताकि अब सभी जो है पढ़ लिख कर होशियार हो चुके हैं, अब अगले सवाल के ऊपर आंसर दे सकते हैं। सवाल देखिए क्या बोला गया है, सवाल में बोला गया है कि एक DISHONEST SHOPKEEPER है, क्या प्रॉमिस करता है अपने वस्तु को 30 परसेंट के प्रॉफिट पे बेचने को, लेकिन वो 800 ग्राम देता है कितने के जगह पे, एक किलो के जगह पे, तो बताओ उसका प्रॉफिट क्या होगा। मतलब अब दुकानदार के मन में थोड़ी थोड़ी बेईमानी जो है वो और बढ़ते चली जा रही है। अब उसका बेईमानी का हाल ये है कि वो बोलता है कि देखो हम प्रॉफिट कमाएंगे। पहला बात, पहले पहले क्या होता था, पहले की जितने सवाल आप देखे थे उसमें यह होता था कि वह अपने वस्तु को जो है क्रय मूल्य पे बेचता था, लेकिन इस तरह के सवाल में आप देखेंगे तो ये बोला जाएगा कि अब वो पैसा इतना ईमानदार नहीं है कि क्रय मूल्य पर बेचेगा, अब वह उसी सामान को रेट बढ़ाकर बेचेगा, तीस परसेंट फायदा कमाकर बेचेगा और साथ में वजन भी कम देगा। अब डबल डबल प्रॉफिट हो रहा है और डबल डबल प्रॉफिट हो रहा है तो बता दो यहाँ पे कि वो फायदा कमाएगा तो कैसे कमाएगा।
वो फायदा कमाएगा तो कैसे कमाएगा, सवाल आपके सामने है। पहला फायदा क्या कमा रहा है, तो पहला फायदा जो है वो 30 परसेंट का कमा रहा है पैसे बढ़ाकर, और दूसरा फायदा 800 ग्राम देकर। अब आप अलग अलग जब किताबों को देखेंगे ना तो कहीं पर सक्सेसिव का इस्तेमाल किया जाता है, कहीं पर लोग उल्टा सीधा ऐसे करते हैं 1300 ग्राम ले लो, देखो ऐसे भी लिखा मिलेगा, हजार के जगह पर 1300 ग्राम ले लो, 1300 के जगह पर 800 ले लो, 500 का फायदा कितने के ऊपर, 800 के ऊपर, पाँच बटे आठ कितना हो गया, साढ़े बासठ परसेंट, ऑप्शन नंबर बी ठीक हो जाएगा। लेकिन इसका नुकसान क्या होगा मैं आपको बता देता हूं। इसका नुकसान जब आप सवालों को काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेट करेंगे ना, जब आप उनको इस लेवल का लेकर आएंगे, देखिए जब आप उनको थोड़ा सा हाई लेवल का लेके जाएंगे और हाई लेवल के लेके जाएंगे, जब आप ऐसे बढ़िया बढ़िया सवाल दागेंगे जहां पर आपको सामान को अधिक अंकित भी करना होगा, आपको डिस्काउंट भी देना होगा, साथ में आपको 1120 ग्राम उठा के लेके आ रहे हैं, 880 ग्राम दे रहे हैं, तो वहां पर आप जाके फंस जाएंगे। इसलिए मैंने आपको क्या कहा, मैंने आपको कहा कि मैं इकलौता आपको ऐसा मेथड सिखा रहा हूं जिससे आप हर तरह के सवाल को बना पाएंगे और ये जो मेंस का क्वेश्चन है ना, आप इस क्वेश्चन को भी बना पाएंगे। गौर से देखो इस सवाल का रूप कितना खूंखार दिख रहा है, लेकिन ये सवाल कब बना पाओगे, जब मेरे दिए गए कंसेप्ट को फॉलो करोगे। जो कंसेप्ट मैं इस वीडियो में बता रहा हूं उसको पढ़ोगे तो ये भी सवाल वक्त आएगा कि ये दोनों सवाल आप बना पाओगे। तो अभी देखो मैं आपको जो कंसेप्ट सिखा रहा हूं बस उसके ऊपर काम करो, ठीक है, फिर हर तरह के सवाल को आप बना पाओगे। कॉपी में नोट करो। चलो बात मैंने कहा है कि लाभ मुझे मिलेगा, यानी सीपी और एसपी के रेशियो से ही लाभ मिलता है, बताओ, ठीक है। मैंने कहा कि मुझे 30 परसेंट का प्रॉफिट कमाना है। अब मेरे भाई 30 परसेंट का प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, तीन बटे दस, यानी हम बोलेंगे कि सर दस रुपये का अगर मैं दुकान में सामान है तो मैं उसमें तीन रुपये ज्यादा अंकित करूंगा, यानी मैं उसको कितने में बेचूंगा, तेरह रुपए में, ठीक है। आप केडी कैंपस की फैकल्टी हो क्या भाई? तुम्हें केडी कैंपस का फैकल्टी दिखता हूं ये बताओ है। <laughs> अब वही जमाना रह गया है कि यहाँ जाके पढ़ाएंगे, हैं? खुद के शेर है भैया, किसी का गुलाम नहीं है जो जाके कहीं पर पढ़ाएं, ठीक है। खुद का चैनल खुद जगह पे पढ़ाते हैं। समझ में आ गई बात? तो दस रुपए के सामान को कितने में बेचेंगे, तेरह रुपए में बेचेंगे, समझे? कोई ऐसी कंपनी नहीं है जिसने हमें खरीदने की कोशिश ना की हो, लेकिन बस आप लोगों का प्यार है जो हमें यहाँ पर रोक देता है, इस बात को जान लीजिए। तो दस रुपए के सामान को कितने में बेचे, तेरह में बेचें। और उसके बाद बात करते हैं 800 ग्राम ही दिया है हम लोगों ने कितने जगह पे, एक किलो के जगह पे। तो हम बोलेंगे देखो पैसा कितने का लिया, एक किलो का, और लगाया कितना, दिया कितना, 800 ग्राम। जो हम किसी को पैसा यानी जितना ग्राम जो है हम लगाते हैं, या ऐसे समझ लो मैंने एक किलो का पैसा लिया, अगले को मैंने 800 ग्राम दिया, तो 800 ग्राम अगर उसको दिए हैं तो अपने जेब से कितना लगाया है, 800 ग्राम ही तो लगाया है, यानी मेरा कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, तो मेरा कॉस्ट प्राइस 800 ग्राम हो जाएगा। और मैं पैसे सामने वाले से एक किलो के लूंगा, यानी मैं हजार ग्राम के पैसे लूंगा। बस इन दोनों का रेशियो लगाओ, इनको गुना करो और आपका उत्तर आ जाएगा। बहुत ही सरल है, दो जीरो से इसके दो जीरो खत्म हो जाएंगे। बात करेंगे आप यहाँ पर देखिए तो आपका 10 से ये 10 भी खत्म हो जाएगा, तो आपका अनुपात कितना आएगा, आठ अनुपात तेरह आ जाएगा। कितना आ जाएगा, आठ अनुपात तेरह आ जाएगा। लाभ कितना कमाएंगे, तो पांच का लाभ कमाएंगे, कितने के ऊपर, आठ के ऊपर, तो पांच बटे आठ, और प्रतिशत से बदलने के लिए सौ में गुना करेंगे।
एक बटे आठ जो होता है ना my dear, एक बटे आठ होता है साढ़े बारह परसेंट। तो आपको पांच बटे आठ बताना है, तो पांच बटे आठ प्रतिशत में कितना होगा, तो पांच बटे आठ साढ़े बासठ परसेंट, यानी इसका जो आंसर होगा वो होगा option number B, B for Baahubali. समझ में आ गया बात। चलिए अगला सवाल से मैं आपको दे रहा हूं कि एक दुकानदार किसी वस्तु को 25% के लाभ पर कमाता है, ठीक है, और 700 ग्राम देता है वो एक किलो के जगह पर, तो बताइए कि 700 ग्राम एक किलो के जगह पर देगा तो फायदा कैसे कमाएगा। कैसे बोलोगे? बोलोगे सर सीपी को लिखते हैं और एसपी को लिखते हैं, ठीक है। पहले आप 25% फायदा कमाना चाहते हैं तो 25% का फायदा का मतलब बट्टा में कितना हो गया, एक बटे चार, यानी चार रुपए के सामान को हम कितने में बेच रहे हैं, तो चार रुपए के सामान को एक के लाभ में, यानी चार रुपए के सामान को पांच में बेच रहे हैं। फिर उसके बाद बोला गया है 700 ग्राम देते हैं एक किलो के जगह पे, यानी अपने जेब से कितने लगा रहे हैं, तो अपने जेब से हम 700 ग्राम लगा रहे हैं। और सामने वाले से पैसा कितना ले रहे हैं, एक किलो, एक किलो का मतलब हजार ग्राम। समझ में आ गया, एक किलो के जगह पर हजार ग्राम। ये हमारा हो गया पैसे के कारण प्रॉफिट, ये हमारा हो गया बेईमानी के कारण प्रॉफिट। अब दोनों प्रॉफिट से हमें टोटल प्रॉफिट निकालना है तो हम इनका रेशियो लगाएंगे और रेशियो लगाकर काटिए। दो जीरो से आपने दो जीरो को काट दिया, आप दो से काटेंगे तो दो बार में कटेगा, दो से काटेंगे तो पांच बार में कटेगा। सात इंटू दो कितना हो जाएगा तो चौदह, पांच इंटू पांच कितना हो जाएगा पच्चीस। चौदह रुपए के सामान को पच्चीस रुपए में बेचते हैं, कितने का लाभ कमाएंगे तो ग्यारह रुपए का लाभ, कितने के ऊपर, चौदह के ऊपर, ग्यारह बटे चौदह इंटू सौ परसेंट, ठीक है। क्या आपको दिख रहा है ये कितने के करीब आएगा, ग्यारह बटे चौदह बता दो कितने के करीब आएगा मेरे भाई, तो दो से काटो, देखो एक बटे चौदह कितना होता है, तो एक बटे चौदह होता है सात सही एक बटे सात प्रतिशत, एक बटे चौदह सात सही एक बटे सात प्रतिशत, तो ग्यारह बटे चौदह कैसे हो जाएगा बताओ, तो ग्यारह इंटू सात कितना हो जाएगा सतहत्तर, एक इंटू ग्यारह कितना हो जाएगा ग्यारह बटे सात। फिर ये सात से चूंकि बड़ा है, सात से बड़ा है तो क्या करेंगे, कम करेंगे, भाग लगा दो, ग्यारह में सात का भाग लगा दो, एक बार में भाग लगेगा तो सात एकम सात, और वो एक इसको आ जाएगा तो यानी हो जाएगा अठहत्तर, और यहां पर हो जाएगा बचेगा चार, अठहत्तर सही चार बटे सात परसेंट। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, तो नन ऑफ these दिख रहा है, नन ऑफ these जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। समझ में आ गया बात। चलिए अगला सवाल देखिए। अगला सवाल में फिर थोड़ा सा हमने चेंज किया है ताकि आप एक्सीडेंट करें और फिर हम आपका सॉल्यूशन बताएं कि सही उत्तर क्या होगा। अगले सवाल में देखो क्या बोलता है। अगले सवाल में आपको बोलता है कि वो 25% फायदा कमाना चाहता है, लेकिन वह 700 ग्राम देता है, लेकिन 700 ग्राम वह एक किलो के जगह पर नहीं 900 ग्राम के ऊपर देता है, तो बता दो फायदा जो होगा वो कितने का होगा। 700 ग्राम दे रहा है मेरे भाई, लेकिन एक किलो के जगह पर नहीं 900 ग्राम के जगह पर, तो प्रॉफिट क्या होगा, रेशियो क्या होगा, टोटल प्रॉफिट क्या होगा बता दीजिए। गलती नहीं करनी, बस इस बात का ध्यान रखिए। आप बोलेंगे सर इतना बढ़िया कंसेप्ट आप हमको बताए हैं ना, आप सवाल में कितना भी परिवर्तन काहे ना कर लीजिए, आंसरवा तो हम दे के रहेंगे जैसे अभी आंसर दे रहे हैं, ठीक। तो क्या बोलोगे, बोलोगे सर 25% का प्रॉफिट, और 25% का मतलब कितना होता है एक बटे चार, यानी चार रुपए के सामान को हम पांच में बेचते हैं। फिर उसके बाद बोला गया है पैसे लिए कितने के, तो 900 ग्राम के, और चिपकाया कितना, 700 ग्राम। जितना ग्राम हम किसी को देंगे तो वही मेरा क्या होगा यहाँ पर, वही मेरा कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, ठीक है। और पैसे लिए कितने के हैं, 900 ग्राम के, तो ये हमारा हो जाएगा सेलिंग प्राइस। समझ में आ गया मेरी बात को? चार रुपए के सामान को पांच में और 700 ग्राम के सामान के लिए पैसा लिया 900 ग्राम, दोनों जीरो से हमारा दोनों जीरो खत्म हो गया। सात इंटू चार कितना हो गया तो अट्ठाईस, और नौ इंटू पाँच कितना हो गया तो पैंतालीस। कितने का लाभ मेरे भाई बता दो जल्दी से, तो सत्रह का लाभ कितने के ऊपर, अट्ठाईस के ऊपर। सत्रह बटे अट्ठाईस इंटू क्या करोगे, सौ करोगे, यही तुम्हारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट का परसेंटेज आ जाएगा। क्या आ जाएगा, प्रॉफिट का। चार से काटोगे तो सात बार में, चार से काटोगे पच्चीस बार में, गुना करो पच्चीस का सात गुना एक सौ पिछहत्तर होता है, यानी पांच हाथ में और सॉरी पांच हाथ में और सत्रह जो है सत्रह हाथ में, पांच लिख दो सत्रह हाथ में, पच्चीस से कम पच्चीस, सात बत्तीस दस बयालीस, यानी चार सौ पच्चीस बटे कितना, चार सौ पच्चीस बटे सात परसेंट। अब देखो यहाँ पे करोगे तो सात छक साठ सही पांच बटे सात परसेंट जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। सात साठ सही पांच बटे सात, कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, तो नन ऑफ दी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर दिख रहा है। मैंने लास्ट लास्ट तक क्यों कैलकुलेशन किया, ताकि मैं आपको बता सकूं कि देखो कैलकुलेशन आपको करना जरूरी है। बाकी मुझे यहीं पर समझ में आ गया था कि ये बिल्कुल भी संभव नहीं है। क्यों संभव नहीं है, क्योंकि पचास दशमलव पचास प्लस आठ दशमलव तीन तीन का मान है, ठीक है। छाछठ सही छाछठ ये जरूरी नहीं, क्योंकि ये दो बटे तीन का मान है, ये दो बटे तीन का है तो ये नहीं हो सकता है। साढ़े बासठ पाँच बटे आठ का है, ये नहीं हो सकता है। और ये जो है ये पचास परसेंट और तैंतीस परसेंट को मिलकर बना है। पचास का बट्टा एक बटे दो होता है, तैंतीस का बट्टा एक बटे तीन होता है, ठीक है, सॉरी तैंतीस, हाँ पचास को और साथ में आठ दशमलव तीन तीन, आठ दशमलव तीन तीन यानी आठ सही एक बटे तीन यानी पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन यानी एक बटे बारह, तो एक बटे दो को एक बटे बारह के साथ जोड़ा गया तो ये सात बटे बारह का मान है, और सात बटे बारह नहीं आया है, सत्रह बटे अट्ठाईस आया है, यानी ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होता। लेकिन वैसा करने से बेहतर है कि आप थोड़ा अपनी उंगलियों को चला लें और कैलकुलेशन कर लें, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो, अगला सवाल सेम तरीके से बढ़िया क्वेश्चन बोला गया है, और ये क्वेश्चन जो है ये सभी आप लोगों के लिए है कि आप इसका आंसर किस में देंगे। तो आप इसका आंसर चूंकि अब सीख चुके हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर देखें इसका आंसर। कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन क्या है आपके लिए, क्वेश्चन सिंपल सा है, साधारण सा है कि आप 20% के लॉस पर सामान को बेचते हैं, ठीक है, लेकिन एक किलो के जगह पर साढ़े आठ सौ ग्राम इस्तेमाल करते हैं, तो आपको लॉस कितने का होगा, आपको लॉस जो है वो कितने का होगा, इसका आंसर आपको कहाँ देना है, कमेंट बॉक्स में। चलिए आ जाइए अब एक और खूबसूरत सा प्यारा सा सवाल आप सभी के लिए। अब हम प्रॉफिट नहीं कमा रहे हैं, अब हम लॉस कर रहे हैं। लॉस कैसे कर रहे हैं, तो कोई एकदम प्यारा सा, जैसे मैंने कहा ना, अब हमारा दुकानदार कौन है, तो अब हमारा दुकानदार मुन्ना है, ठीक है। और मुन्ने के दुकान पे कौन आ जाती है, तो प्यारी सी हमारी मुन्नी आ जाती है। मुन्ना तो बेचारा ऐसे ही पागल हो जाता है कि अब करे तो क्या करे, ठीक है। तो जब मुन्नी आती है तो क्या होता है कि मुन्ना प्रॉमिस करता है मुन्नी को कि देखो बात ऐसी है, ठीक है, हम तुमको 20 परसेंट के नुकसान पर देंगे, तुमको 20 परसेंट का पैसा हम अपने जेब से लगा लगा के देंगे। लेकिन फिर भी मुन्ना जो है वो क्या ठहरा बनिया, बोला यार इतना नुकसान हम अपना करवाएंगे, बिल्कुल नहीं। तो मुन्नी उससे 900 ग्राम सामान मांगती है तो वो उसको साढ़े आठ सौ ग्राम देता है। तो सवाल में आपसे पूछा जाता है कि क्या उसका एक्चुअल लॉस जो था 20 परसेंट उसको उतना ही का लॉस हुआ या उससे कम का हुआ या उससे ज़्यादा का लॉस हुआ। हमसे सवाल में ये पूछा गया है। पैसे में उसने तो 20 परसेंट की कमी कर दी, लेकिन वजन में उसने धोखाधड़ी कर दिया, 900 ग्राम के जगह पे जो है साढ़े आठ सौ ग्राम चिपकाएं, तो बताओ यहाँ पर उसको जो प्रॉफिट हुआ वो कितने का हुआ। आप क्या बोलेंगे? बोलेंगे देखो यहाँ पर पहले लिखते हैं सीपी, फिर लिखते हैं एसपी, और तब यहाँ पर देखते हैं प्रॉफिट कितने का होगा। तो बताओ 20 परसेंट का लॉस, 20 परसेंट का मतलब एक बटे चार, यानी पाँच रुपए के सामान को हम कितने में बेचेंगे, तो चार में बेचेंगे। और 900 ग्राम के जगह पे साढ़े आठ सौ ग्राम देते हैं, तो जितना वजन हम किसी को देते हैं वो हमारा क्या होता है, तो वो हमारा कॉस्ट प्राइस होता है, यानी साढ़े आठ सौ कॉस्ट प्राइस है, ठीक है। और 900 ग्राम के पैसे लिए हैं तो 900 ग्राम हमारा क्या है, तो 900 ग्राम हमारा सेलिंग प्राइस है। बस सवाल आपका बन गया, दोनों रेशियो को लिख लीजिए। जीरो से आपका जीरो खत्म, पांच से काटेंगे तो सत्रह बार में, पांच से काटेंगे तो अट्ठारह बार में। सत्रह इंटू पाँच कितना हो जाएगा तो पिचासी, और अट्ठारह इंटू चार कितना हो जाएगा तो बहत्तर। बताओ फायदा हो रहा है कि नुकसान हो रहा है? फायदा हो रहा है कि नुकसान हो रहा है? आप बोलेंगे सर लॉस हो रहा है। कितने का लॉस हो रहा है? यहां पर देखो पिचासी के सामान को बहत्तर में बेचते हो तो कितने का फायदा? तेरह का। तेरह का नुकसान है। बताओ कितने का नुकसान? तेरह का। कितने के ऊपर? पिचासी के ऊपर, तो तेरह बटे पिचासी इंटू सौ करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तेरह बटे पिचासी इंटू सौ करिए, कैलकुलेशन करिए, और कैलकुलेशन करेंगे तो जो आपका आंसर आएगा वो आएगा none of these, none of these. मेरे भाई समझ में आ गया मेरी बात को? चलो अगला सवाल देखो, थोड़ा सा बढ़िया लेवल का क्वेश्चन हो गया, और ऐसा सवाल जो है आपके पेपर में कम से कम चार बार अब तक पूछा जा चुका है, पर्टिकुलरली एसएससी के पेपर में। बैंकिंग में भी पूछा गया है, लेकिन एसएससी में ये सवाल चार बार पूछा गया है, और मार्केट में जितनी भी किताब है सब में इसका उत्तर गलत दे रखा है, यहां तक कि लोगों ने भी अपनी वीडियो में गलत पढ़ा रखा है। अब आप जो है इसका एकदम सही कंसेप्ट सीखेंगे। बहुत जगह पर उत्तर अलग अलग दिया जाता है, कहीं पर तो ऐसा कहा जाता है एसएससी फलाने आंसर को मानती है। भैया ये बात गलत है, एसएससी कोई आंसर वांसर को नहीं मानती। तुम्हारे कंसेप्ट सही है तो तुम पेपर में चैलेंज कर सकते हो, अन्यथा तुम्हारा जो है एकदम घटिया सॉल्यूशन है तो तुम किसी काबिल नहीं हो चैलेंज करने के। अब सवाल को देखो क्या बोला गया है। सवाल में बोला गया है कि एक व्यापारी दोषपूर्ण भार का उपयोग करके अपनी आपूर्तिकर्ता और उसके ग्राहक दोनों को धोखा देता है। मतलब जिससे सामान खरीदता है उसको भी धोखा दिया और जिसको बेचा उसको भी धोखा दिया। वह सांकेतिक भार से 20% अधिक लेता है, यानी जब वह सामान खरीदने जाता है तो 20% ज्यादा वजन उठा के लेके चला आता है, ठीक है, और वह सांकेतिक वजन से, ठीक है, और जब वह अपने ग्राहक को बेचता है, ठीक है, तो सांकेतिक वजन से 20% कम देता है, मतलब उसको जितना भी वजन उसको देना है उससे 20% वह कम वजन देता है, तो वह लागत मूल्य पर अपने लेख को बेचता है, तो शुद्ध लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब बहुत लोग क्या कहते हैं कि 20% यहाँ लाभ है और 20% यहाँ लाभ है, 20 और 20 का सक्सेसिव लगा दीजिए, 44 आएगा और करेक्ट उत्तर होगा। यहाँ तक बड़े बड़े टीचर्स के CLASS NOTES में भी लिखा हुआ है कि भैया एसएससी इसका आंसर 44 मानती है, आपके घर से आया है क्या जो 44 मानती है, ये बताओ। गलत चीजें बच्चों को ना पढ़ाओ, नुकसान होता है उनका, ठीक है। 44% नहीं होता है, इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो देखेंगे आप, सीखेंगे कि जो भी आंसर होता है वो क्यों होता है और कितना होगा यहाँ पे, ठीक। अब वो बहुत महत्वपूर्ण है जाने के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर, तो देखो चलो सबसे पहले बात करते हैं कि हम आंसर निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं। तो हम रेशियो से आंसर को निकालते हैं, यानी पहले हम लिखते हैं सीपी और फिर लिखते हैं एसपी। सवाल में बोला गया है कि 20% वह ज़्यादा वजन लेकर आता है। चलो मैं आपको ग्राम के हिसाब से ही बताता हूँ, यानी उसने पैसे दिए सामने वाले को 1000 ग्राम के जगह पे, तो वो उठाकर कितना लेकर आया, तो 1200 ग्राम लेकर आया, 20% ज़्यादा लेकर आया, ठीक है। और बेचते वक्त वह 20% कम वजन देता है। 20% कम वजन का मतलब क्या हो गया, पैसे लेगा वो 1000 के, तो उसके जगह पर वो देगा कितना, 800 ग्राम देगा, यानी जितना ग्राम देता है वह उसका क्या हो जाता है, सीपी हो जाता है, ठीक है। और जितने के पैसे लेता है वो क्या हो जाता है, उसका एसपी हो जाता है। अब यहाँ पर दोनों को लिखिए, 1000 से 1000 को काटिए और 800 और 1200 को काटिए तो किस अनुपात में कटेगा, दो अनुपात तीन में, यानी दो अनुपात तीन जो होगा वो क्या होगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। अब दो अनुपात तीन की मेरे भाई बात करते हैं तो इसका मतलब क्या हो गया, दो रुपए के सामान को तीन रुपए में बेच रहे हैं, तो मुझे बताओ प्रॉफिट कितने का, तो एक का, कितने के ऊपर, दो के ऊपर, और एक बटे दो को जब प्रतिशत में बदलोगे तो उत्तर कितना आएगा, पचास परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो करेक्ट आंसर होगा। पचास प्रतिशत का लाभ होगा मेरे भाई, पचास प्रतिशत का लाभ। गलती नहीं करेंगे पेपर में, बार बार मैं कह रहा हूं आपको, अलग अलग जगह पर अलग अलग आंसर दिए होते हैं, सभी आंसर गलत हैं। जो मेन कंसेप्ट है वो ये है कि खरीदते वक्त की बेईमानी को ऐसे लिखते हैं, बेचते वक्त को ऐसे लिखते हैं, दोनों को कंबाइन करेंगे तो उत्तर पचास परसेंट आएगा। अगर कोई स्टूडेंट गलती कर रहा है तो सुधार लो, ठीक है। और वीडियो को मेरे भाई लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहें ताकि आपको डेली इस क्लास का नोटिफिकेशन का मिले, डेली आप इस फाउंडेशन बैच में जुड़ पाओ। रोज शाम साढ़े आठ बजे भौकाल मचाइए, अपने भविष्य को उज्जवल करिए। बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए इस कंसेप्ट को सीखना, इस बात को ध्यान रखिए।
ठीक है सर, एक मैथ्स का और <clears throat> एक लेना है, ऐप ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, सॉरी, क्या कहा आपने? ठीक है भूरा खान, कोई बात नहीं, आपके पास हमारा नंबर है, आप हमारे नंबर पर आज रात में बात कर लेंगे, यहाँ पर कमेंट ना करें। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, बात करते हैं सवाल। देखिए बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, ये दमदार सवाल हो गया। और ये सवाल को बनाने के लिए है ना आपको मेरा कंसेप्ट ही काम आएगा, जो कंसेप्ट मैंने आपको दिया है। और अकेला ये सवाल नहीं, ऐसे अलग अलग सवाल बनाए जा सकते हैं पेपर में, चाहे वो प्री में हो, चाहे वो मेंस में हो, चाहे वो रेलवे में हो, हर एग्जाम में बढ़िया क्वेश्चन। सवाल देखिए क्या बोला गया है, एक दुकानदार लागत मूल्य से पैंतीस परसेंट ऊपर अपने माल को चिन्हित करता है, यानी मार्केट करता है। फिर उसके बाद बोलता है और ग्राहक को तेईस परसेंट की छूट भी देता है। खरीदने के समय वह एक किलो के बजाय ग्यारह सौ बीस ग्राम का उपयोग करता है और बेचने वक्त वह एक किलो के जगह आठ सौ अस्सी ग्राम का उपयोग करता है। उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? अब जो लोग अपने CLASS NOTES में, कॉपी में अलग-अलग मेथड बताते हैं ना, इस पर्टिकुलर सवाल पे उनके सारे मेथड फेल हो जाएंगे, लेकिन जो मेथड मैं आपको बता रहा हूं वो कभी फेल नहीं होगा। ठीक है, और वो मेथड क्या है? हमेशा से रेशियो मेथड। रेशियो मेथड जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। समझ में आ गया बात? देखो कैसे लिखोगे, एकदम प्यार प्यार से समझना मेरी बात को। आप लाभ किससे निकालते हो? तो बोलोगे सर जो लाभ निकालते हैं ना वो सीपी और एसपी के अनुपात से निकालते हैं, यानी क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जो भी अनुपात आता है उससे हम इसका परसेंटेज निकालते हैं, लाभ का अनुपात निकालते हैं। ठीक है, एक दुकानदार अपने वस्तु को पैंतीस परसेंट अधिक अंकित करता है। पैंतीस परसेंट अधिक अंकित करने का मतलब आप जानते हैं, यानी कहने का मतलब है कि अगर आप सौ रुपये का सामान को लेकर आए हैं तो उसको एक सौ पैंतीस रुपये में बेचेंगे। अगर मैंने कहा मैं सामान को बीस परसेंट अधिक अंकित करता हूं, यानी मैं सौ रुपये के सामान को कितने में बेचूंगा, तो मैं उसको एक सौ बीस में बेचूंगा, ये मैं आपसे बात कह रहा हूं। तो दुकानदार यहाँ पर पैंतीस परसेंट अधिक अंकित करता है, यानी सौ रुपये के सामान को वो कितने में बेचेगा, तो एक सौ पैंतीस में बेचेगा, ये उसने कहा है। फिर उसके बाद बोला गया है कि वह तेईस परसेंट का डिस्काउंट देता है। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? ऑफर। ठीक है, डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? ऑफर। यानी आप ऐसे समझिए कि सौ रुपये का सामान है, अगर मैं दस परसेंट का डिस्काउंट दूंगा यानी सौ रुपये के सामान को मैं नब्बे में बेचूंगा। उसी तरीके से सौ रुपये के सामान पे अगर मुझे बीस परसेंट का डिस्काउंट देना है तो सौ के सामान को मैं अस्सी में बेचूंगा, यानी इसमें बीस की कमी कर दूंगा। तो बोला गया है तेईस परसेंट का डिस्काउंट है, यानी मैं बोलूंगा अगर मेरा सौ रुपये का सामान है तो तेईस का डिस्काउंट यानी सौ के सामान को कितने में बेचेंगे, तो सतहत्तर रुपये में बेचेंगे। पहला वाला लाइन हो गया, दूसरा वाला लाइन हो गया। अब आ जाओ, खरीदते वक्त वह ग्यारह सौ बीस ग्राम उठा के लेके आता है। तो खरीदते वक्त की बेमानी याद है कैसे लिखते हैं कि खरीदते वक्त पैसा लेगा हजार ग्राम का और लेकर कितना आएगा, तो ग्यारह सौ बीस ग्राम लेकर आएगा। और बेचते वक्त वह अगले को आठ सौ अस्सी ग्राम देता है, कितने के जगह पर, एक किलो के जगह पर। तो यानी आठ सौ ग्राम। तो खुद के जेब से कितने लगे तो 880 और पैसा लिया कितने से तो अगले से एक किलो का यानी हजार ग्राम का। बस रेशियो लगाइए और आंसर पाइए, आपका आंसर आ गया, ठीक है। और कुछ नहीं करना है, आपका आंसर आ गया। 100 के सामान को 135 में बेचेगा, 100 के सामान में 77 में बेचेगा डिस्काउंट देके। खरीदते वक्त ही बेईमानी है, बेचते वक्त ही बेईमानी है। हजार से हमारा हजार खत्म हो जाएगा, जीरो से हमारा जीरो खत्म हो जाएगा मेरे भाई। और कहीं पर कटेगा ग्यारह से सात बार में कटेगा, ग्यारह से आठ बार में कटेगा। और कहीं कुछ कटने वाला है तो बताइए, बिल्कुल पाँच से भी काट देंगे इसको। पाँच से कटेगा दो बार में, पाँच से कटेगा सात बार में, पाँच से कटेगा बीस बार में, ठीक। और कहीं पर कुछ कटने वाला है तो दो से काट दीजिए इसको दस बार में, और दो से काटिए दो पचे बारह, ठीक है, छप्पन से काटेंगे। एक काम करिए चार से काटेंगे, चार से कटेगा ये पाँच बार में, और चार से कटेगा चार दूनी आठ, ठीक है, और अट्ठाईस बार में, चार दूनी आठ और उसके बाद जो है बत्तीस। और कहीं चार से कटेगा तो देखो चार से काटो इसको दो बार में, चार से काटोगे सात बार में, आ जाएगा पाँच इंटू दो दस, दस इंटू सौ कितना हो जाएगा तो यहाँ पर हजार हो जाएगा। और यहाँ पर काटोगे तो सत्ताईस इंटू फोर्टी नाइन कितना आंसर हो जाएगा, सत्ताईस इंटू फोर्टी नाइन। गुना कर लीजिए इनको यहाँ पे, नौ इंटू सात तिरसठ का आपको देखो नौ इंटू सात तिरसठ का तीन हाथ में छः, नौ दूनी अट्ठारह और सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और अट्ठारह कितने होते हैं तो अट्ठाईस और अट्ठारह जो हो गए वो हमारे छियालीस, अट्ठाईस छत्तीस दस छियालीस, छियालीस दे बावन का दो हाथ में पाँच, चार दूनी आठ और पाँच कितना हो जाएगा तेरह, यानी ये हो जाएगा हमारा तेरह सौ तेईस, तेरह सौ तेईस गुना कर लो। हजार रुपए के सामान को तेरह सौ तेईस में बेचते हैं, कितने का लाभ, तो बोलेंगे सर तीन सौ तेईस का लाभ। कितने के ऊपर, तो हजार के ऊपर तीन सौ तेईस बटे हजार इंटू कितना करोगे, सौ करोगे, तो उत्तर जो है वो तुम्हारा आ जाएगा बत्तीस दशमलव तीन परसेंट, बत्तीस दशमलव तीन परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर डी फॉर दिल मांगे मोर जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ऐसे भी देख लो 323 का लाभ है हजार के ऊपर तो बत्तीस दशमलव तीन आएगा, वो आपके ऊपर है, ठीक। तो ऐसे ऐसे सवाल बढ़िया आपके पेपर में पूछा जाता है। एक सवाल जैसे ऐसा भी पूछा जाएगा आपके पेपर में, क्रॉस क्वेश्चन भी किया जा सकता है, तो क्रॉस क्वेश्चन को देखो, बढ़िया सवाल है, ठीक है, बना लो, क्या जा रहा है, कंसेप्ट सीखोगे तो काम ही ना आएगा। जैसे कि मैंने कहा था कि कंप्लीट वीडियो होने वाली है ये डिस्काउंट पे, तो ये जो है आपको लास्ट में कंप्लीट करता है हर तरह के सवालों को। क्वेश्चन क्या बोला गया है, दुकानदार प्रॉमिस करता है सामान को सीपी पे बेचने का, लेकिन वह कुछ ग्राम देता है, कितने के जगह पर, 945 ग्राम के जगह पर, और लाभ कमाता है टोटल कितने का, 26 ग्राम का। तो मैंने कहा बताओ फॉल्स वजन क्या होगा, ठीक है। ऑसम सर जी, ये फर्स्ट टाइम समझ आया बिल्कुल क्लियरली, बहुत अच्छी बात है आरती पटेल, बहुत शानदार। अब सवाल को देखिए, वो क्या करता है कि वो पैसे लेता है अगले से 945 ग्राम का, लेकिन उसके जगह पर वह कुछ ग्राम देता है, ठीक है। और इस तरीके से जो उसको लाभ होता है वो कितने का होता है, तो 26% का। बताओ फॉल्स वेट कितना होगा, ठीक है, बताओ फॉल्स वेट कितना होगा।
अब एक छोटा सा मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं और सवाल बस मेरा इतना है कि आपको जो प्रॉफिट है वो हो रहा है तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट का, ठीक है, और आप अगले को एक किलो के जगह पर कितना ग्राम दोगे मुझे ये बताओ, एक किलो के जगह पर कितना ग्राम दोगे कि आपको तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ हो, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ हो। मैं आपको सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूं। अब मैंने आपको उल्टा बोल दिया, अब मैंने आपको ये कहा कि आपका प्रॉफिट का प्रतिशत इतना है, आप अगले को एक किलो के जगह पर कितना वजन देंगे, एक किलो के जगह पर कितना देंगे कि आप इतने का लाभ कमा पाए। आप बोलेंगे सर कोई बात नहीं। देखो मेरी बात को समझना, अगर मैं अगले को एक किलो के जगह पर जो है 900 ग्राम देता था तो मैं लाभ कैसे निकालता था? तो आप बोलेंगे सर लाभ निकालने के लिए देखो कितने का फायदा होता था, 100 का फायदा, कितने के ऊपर, 900 के ऊपर। तो 100 का फायदा 900 के ऊपर, तो जब काटते थे तो आता था एक बटे नौ। नीचे वाला क्या होता था, तो नीचे वाला कॉस्ट प्राइस होता था, ऊपर वाला क्या होता था, तो प्रॉफिट होता था। या ऐसे समझ लीजिए कि नीचे वाला वो होता था जितना हम अपने जेब से लगाते थे और ऊपर वाला वो होता था, यानी यहाँ पर देख रहे हो ना आप क्या लिख रहे हो, प्रॉफिट का परसेंटेज निकालने के लिए कितने का प्रॉफिट है, तो 100 का, और बट्टे में कितना है, 900 ग्राम है। जब हम इन दोनों को जोड़ते थे तो ये किसके बराबर आते थे, 1000 ग्राम के बराबर, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पर हमें काम करना है। मेरे कहने का मतलब है आपको लाभ हुआ है तैंतीस सही एक बटे तीन का, यानी एक बटे तीन, और आपको एक का लाभ हुआ है तीन के ऊपर। जब आप दोनों को जोड़ेंगे ना तो ये एक किलो के बराबर आएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों जो हैं सेलिंग प्राइस के बराबर हैं, और सेलिंग का मतलब हमने सामने वाले से पैसा लिया है एक किलो का, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं चार यूनिट जो है वो कितने के बराबर है, तो चार यूनिट हमारा एक किलो यानी हजार ग्राम के बराबर है। चार यूनिट हजार ग्राम के बराबर, तो एक यूनिट ढाई सौ ग्राम के बराबर, यानी हम ऐसा कह सकते हैं कि हमने लाभ कमाया है तो कितने का, ढाई सौ ग्राम का, यानी पच्चीस इंटू एक, और हमने जो सामने वाले को दिया है वो वजन कितना दिया है, तो ढाई सौ ग्राम इंटू तीन, यानी हमने साढ़े सात सौ ग्राम दिया है। तो कल के दिन अगर मुझसे ये बोले कि बताओ यहाँ पे उसने कितना ग्राम दिया, तो तीन ग्राम का मतलब बताना है, यानी साढ़े सात सौ ग्राम दिए। एक और क्वेश्चन आप लोग लिख लीजिए, एक और क्वेश्चन आप लोग लिख लीजिए। आपका प्रॉफिट है कितने का, ग्यारह सही एक बटे नौ ग्राम का। आपसे बोला है कि एक किलो के जगह पर उसने एक्स ग्राम वजन दिया है और आपसे पूछा है कि एक्स की वैल्यू कितनी होगी बता दो। ऑप्शन नंबर एक है एक्स की वैल्यू 100 ग्राम होगी, ऑप्शन नंबर बी है एक्स की वैल्यू 900 ग्राम होगी, ऑप्शन नंबर जो सी है वो हो जाएगा एक्स का वैल्यू साढ़े सात सौ ग्राम, या ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि एक्स के जगह पर उसने 800 ग्राम दिया है। कितना ग्राम दिया है? एक तो तरीका हो जाएगा ऑप्शन को उठा के रख लो, या फिर दूसरा तरीका क्या होगा, बोलोगे सर बात ऐसी है देखो प्रॉफिट को तोड़ो, ग्यारह सही एक बटे नौ, इसका मतलब क्या होता है एक बटे नौ के बराबर, ठीक है। जब हम एक और नौ दोनों को जोड़ेंगे तो ये बराबर हो जाएगा हमारे किसके, हजार ग्राम के बराबर हो जाएगा किसके, हजार ग्राम के, यानी दस यूनिट हजार ग्राम के बराबर। तो एक यूनिट का मान कितना आएगा, तो एक यूनिट का मान सौ ग्राम और नौ का मान कितना आएगा, तो नौ सौ ग्राम, यानी अगले से हमने पैसा कितने का लिया है, तो नौ सौ ग्राम का लिया है।
ठीक है sir, when you will start classes for mains on YouTube, ठीक है, वक्त लगेगा थोड़ा सा, लेकिन स्टार्ट करेंगे। अगर आप लोगों की डिमांड रही, बहुत ज़्यादा हेवी डिमांड रहा तो पक्का मैं स्टार्ट करूंगा यूट्यूब पर भी, उसके लिए परेशान मत होइए। चलिए अगला सवाल आपके सामने लिखा गया है, क्या लिखा गया है कि आप जो प्रॉफिट कमाते हैं वो कितने का कमाते हैं, 26% का, ठीक। और वजन आप कितना दे रहे हैं, तो एक किलो सॉरी 945 ग्राम के वजन पर आप कितना देंगे कि आपको 26% का फायदा होगा। मतलब अब आप सामने वाले से एक किलो का पैसा नहीं ले रहे हैं, आप 945 ग्राम का पैसा ले रहे हैं, ठीक है। और उसके जगह पर जो फायदा आपको मिल रहा है वो मिल रहा है 26%। तो बताइए आप जो है कितना ग्राम कम वजन देंगे। तो बोलेंगे सर देखो बात ऐसी है कि प्रॉफिट है 26% का, ये हमारा क्या है, प्रॉफिट है, इसको बट्टे में तोड़ो तो 26 बटे कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। फिर इसको अगर हम तोड़ते हैं तो 13 बटे कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 13 बटे 50। इन दोनों को जोड़ेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 86 यूनिट। और यही छियासी, सॉरी छियासी कह रहे हैं, 63 यूनिट। और यही 63 किसके बराबर, तो यही 63 945 के बराबर। अगर तिरसठ यूनिट 945 के बराबर है तो एक यूनिट का मान कितना होगा, तिरसठ एकम तिरसठ, ठीक है। और 9 से 4 1 3 आपका 15 बार में जाएगा। फिर से देख लो, 4 से 3 1 हो गया, 9 से 6 3 हो गया, और 315 यानी 5 बार में जाएगा। आप इसको जब काटेंगे तो कितनी बार में कटेगा, 15 बार में। यानी बोलेंगे सर तिरसठ का मान 945 है तो एक का मान 15, एक का मान कितना हो जाएगा, एक का मान 15 हो जाएगा। तो 13 से गुना करिए तो 13 को 15 से और 50 को 15 से, 50 को जब आप 15 से गुना करेंगे तो कितना आएगा, 750 ग्राम। यानी आपने सामने वाले को कितना दिया है, तो 750 ग्राम दिया है। दोबारा से समझ लीजिए, लाभ कितने का है, 26%। 26 को तोड़ेंगे तो आ जाएगा 26 बटे सौ यानी 13 बटे पचास। 13 और 50 को जोड़ेंगे तो आ जाएगा तिरसठ। जो भी तिरसठ होता है उसी का मान 945 दिया गया है, यानी एक का मान कितना हो जाएगा तो 15। हमसे पूछा गया है तुमने कितना ग्राम दिया, तो 50 ग्राम देते हैं और 13 ग्राम का लाभ कमाते हैं। अगर लाभ का मान पूछता तो 13 का मान बताते। हमसे ये पूछा गया है कि तुमने वजन दिया कितना है, यानी 50 का मान बताना है, तो 50 इंटू पंद्रह यानी 750 ग्राम। ये हमारा उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो इतने ही सवाल जो हैं इस तरह के बनते हैं आपके पेपर में। एक और सवाल है, ऐसे ही क्वेश्चन है, ठीक, और ऐसे ही क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन बनता है। देख लो क्वेश्चन में क्या बोलता है कि एक डिसऑनेस्ट डीलर है, सामान को 15% के नुकसान पर बेचता है, ठीक है, और साथ में वह गलत वजन का उपयोग भी करता है और इस कारण उसका टोटल प्रॉफिट 25% का बनता है। तो बताओ यहाँ पर वो जो एक्स ग्राम उसने दिया था वह कितना दिया था।
सर आपका बैच लेना है बेसिक से, कुलदीप यादव दो मिनट रुक जाइए, मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा अपने बैच के बारे में, बस दो मिनट, ठीक। और बैच के साथ साथ एक और आप लोगों को बात भी बताएंगे जो बहुत ज़रूरी है आप लोगों को बात बताना, दिल की बात है जो शेयर करेंगे, जिसके लिए मैं काफ़ी परेशान हूँ कुछ दिनों से। तो वीडियो के जस्ट एक मिनट के बाद मैं आपको ज़रूर वो बात बताऊंगा, ठीक है। बस इस सवाल को हम लोग कर लेते हैं। सामान को बोला गया है कि वह पंद्रह परसेंट के नुकसान पर बेचता है, साथ में कुछ कम वजन का भी उपयोग करता है और जिसके कारण टोटल प्रॉफिट पच्चीस परसेंट का होता है। तो हमसे बोला गया है बताओ उसने कितना ग्राम वजन दिया। मान लीजिए हमसे सवाल में ये बोला गया है, तो हम कैसे निकालते हैं, तो बोलते हैं सर देखो ये सीपी होता है और यहाँ पर क्या लिखते हैं तो एसपी होता है, ठीक है। हम पंद्रह परसेंट के नुकसान पर सामान को दे रहे हैं, हम पंद्रह परसेंट के नुकसान पर दे रहे हैं, यानी सौ रुपये के सामान को हम कितने में दे रहे हैं, पिचासी में दे रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद बोला गया है कि वो गलत वजन का भी इस्तेमाल करता है, वह गलत वजन का इस्तेमाल करता है, एक किलोग्राम के जगह पर अगले को एक्स ग्राम देता है, यानी सामने वाले से जब भी वो पैसा लेगा तो कितने का लेगा, हज़ार ग्राम का, लेकिन हो सकता है हज़ार के ग्राम पे नौ सौ दे दे, आठ सौ दे दे, सात सौ दे दे, यहाँ पर मतलब एक्स ग्राम वो देता है, हमसे ये कहा गया है। और फिर कहा गया है कि टोटल प्रॉफिट पच्चीस परसेंट का है। टोटल प्रॉफिट कितने का है my dear, तो टोटल प्रॉफिट पच्चीस परसेंट का है। पच्चीस परसेंट का मतलब क्या हो गया, एक बटे चार, यानी चार रुपए के सामान को आप कितने में बेचते हो, तो चार रुपए के सामान को आप पाँच रुपए में बेचते हो। और आपसे बोला गया है बताओ इस एक्स का मान कितना होगा। तो बहुत बच्चे क्या करते हैं, उनके बनाने के तरीके अलग अलग होते हैं, ठीक है। और बनाने के तरीके अलग अलग कैसे होते हैं, जैसे बहुत बच्चा ये करता है कि हज़ार को या सौ को एक्स के साथ, यहाँ पर देखो सौ को हमने एक्स के साथ गुना किया तो हमारा कितना आ गया चार, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा चार बटे सौ। वो ऐसे कैलकुलेट करते हैं। ये सब बकवास बातें होती हैं, गलत बातें होती हैं, ऐसा नहीं लिखते हैं। ऐसा नहीं लिखते तो क्या लिखेंगे वो समझ लीजिए। जब भी मैंने आपको बताया था कि इसको मिटाओ एक बार, एक पल के लिए इसको मिटाओ, मैंने आप लोग को बहुत बार बताया है कि जब मान लो कि आपको परसेंटेज में पढ़ाया था तो याद करो मैंने कहा था लंबाई का अनुपात एक अनुपात दो है, चौड़ाई का क्या अनुपात रहे कि एरिया का अनुपात हमारा मान लो कि चार, या मान लो एरिया का अनुपात कितना आ जाए तो तीन अनुपात पाँच आ जाए। मान लो मैंने एक छोटा सा सवाल परसेंटेज में कराया, लंबाई का अनुपात इतना है, चौड़ाई का कितना रहेगा कि एरिया का इतना आएगा। मैंने आपसे क्या कहा था कि एक रेशियो आपको दे दिया जाएगा और दूसरा पता करना होगा और दोनों का टोटल रहेगा। समझ में आ रहा है बात? याद करो लंबाई को चौड़ाई के साथ गुना करने पर ही क्या आता है तो एरिया आता है, आता है यानी दो संख्याओं को। तो जब मुझे ब्रेथ का एरिया यानी चौड़ाई का रेशियो लिखना होगा तो मैं कैसे लिखूंगा, मैं बोलूंगा देखो यहाँ तीन है ना, तीन के ऊपर मान लिखना है तो तीन इंटू दो यहाँ लिखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे फाइव इंटू वन। कितना लिखेंगे, फाइव इंटू वन। ये सबसे शानदार तरीका होता है लिखने का। फिर से मेरी बात को समझिए, अगर कल के दिन मैं यहाँ रेशियो को इन्वर्ट कर रहा हूँ, मान लो मैं रेशियो को लिखता हूँ लंबाई का रेशियो पाँच अनुपात छः है, एरिया का अनुपात जो है वो मेरा मान लो नौ अनुपात ग्यारह है, तो मेरा चौड़ाई का रेशियो क्या होगा? यहाँ पर जो चौड़ाई है उसके जगह पर क्या लिखेंगे, तो बोलेंगे सर नाइन इंटू सिक्स यानी चौवन आ जाएगा और ग्यारह इंटू पाँच यानी पचपन आ जाएगा। सबसे शानदार तरीका है लिखने का। तो सेम तरीके से आप यहाँ पर भी लिखिए। आप बोलेंगे यहाँ चार है और यहाँ पिचासी है, तो यहाँ आ जाएगा चार इंटू पिचासी, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा पाँच इंटू सौ, कितना हो जाएगा पाँच इंटू सौ। समझ में आ गया मेरी बात को। अब ये कितना है, पाँच सौ ग्राम है, और यही पाँच सौ ग्राम किसके बराबर है, तो एक किलो यानी हजार ग्राम के बराबर है। पाँच सौ यूनिट हजार ग्राम के बराबर, तो एक यूनिट दो ग्राम के बराबर। तो यहाँ पचासी इंटू चार कितना हो गया, पचासी का दो गुना सत्तर, एक सौ सत्तर, तीन सौ चालीस है, कितना है तीन सौ चालीस। मेरी बात को समझना, ये पाँच सौ ग्राम ही तो हजार के बराबर है। क्यों? क्योंकि सवाल में बोला गया है उसने एक किलो का पैसा लिया है, यानी उसने हजार ग्राम का पैसा लिया है। तो सेलिंग प्राइस हजार है और उसी के जगह पर कॉस्ट प्राइस एक्स दिया है। 500 का मान हजार है, यानी कितना से गुना किया, दो से, तो इसका जो मान आया है वो 340 आया है, तो हमें 340 को कितना से गुना करना पड़ेगा, दो से, तो हमारा उत्तर आ जाएगा 680 ग्राम। इस बात का ध्यान रखो, यानी उसने कितना वजन दिया, तो 680 ग्राम दिए। कितना वजन दिया, 680 ग्राम दिए। ये हमारा करेक्ट तरीका हो गया। समझे मेरी बात को आप? इस तरीके से आप ऐसे सवालों को बना पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है, और वाइंड अप करते हैं सेशन को। साथ में एक बहुत महत्वपूर्ण बात बता दें, अगर आपको देखो अच्छे से एडवांस math को ख़त्म करना है और अरिथमेटिक को भी ख़त्म करना है, एकदम बिल्कुल ज़ीरो से हीरो लेवल तक का आपको कंटेंट पढ़ना है, तो आप बैच ज्वाइन कर सकते हो, शेरशाह मैथ स्पेशल बैच। ये बैच हमारा स्टार्ट हुआ है 25 अक्टूबर को, ठीक। और इस बैच की जो है आपको काफ़ी खासियत मैं अभी एक एक कर कर के बताऊंगा आपको, ताकि आप अच्छे से जान पाएंगे इस बैच की पूरी की पूरी खासियत। देखो मैं आपको सीधा बताऊं तो मेरे पास काफ़ी धमकियां आ रही हैं अभी राइट now, उठाऊं क्या धमकियां बोल लो या ऐसे बोल लो कि लोग जो है थोड़ा सा काफ़ी परेशान कर रहे हैं, जिसके बारे में मैं कल एक वीडियो बनाकर ज़रूर बताऊंगा, आप लोगों को बढ़िया तरीके से बताऊंगा कि असल में कहानी बैकग्राउंड में क्या चल रही है, जो अक्सर आप लोग जहां से देख रहे होते हैं बस बात वहीं तक सीमित नहीं होती है, बहुत ज़्यादा बातें हो जाती हैं, ठीक है। क्योंकि कुछ लोगों को डर लगने लगा है इस इंडस्ट्री में, कुछ लोगों को थोड़ा सा जो है परेशानी होने लगी है कि उनके एडमिशन्स कोई और कैसे ले जा रहा है, उनके जो बच्चों के साथ कनेक्शन है वो कोई और कैसे ले जा रहा है, ठीक है। जो हमारा दबदबा था वो हमारा दबदबा कम कैसे हो रहा है, जो वो तिकड़मबाजी किया करते थे यूट्यूब पर गलत तरीके से व्यूज़ बढ़ाने के, कोई और चैनल को खरीद लेने का, तो सब जो थोड़ा सा धांधलेबाजी है ना, मैं बहुत जल्द पर्दाफाश करने वाला हूँ। एक वीडियो आएगी और सबकी जो है बैंड बजा के जाएगी, इतना मैं आपसे कह सकता हूँ। और क्यों बैंड बजा के जाएगी उसका कारण भी है। उसका कारण ये है कि पूरे इंडिया में सबसे कम फीस में सबसे ज़्यादा कंटेंट और सबसे बेहतर कंटेंट देना का।
जो काम मैं अभी कर रहा हूँ और जिस फॉर्मूले पे मैं अभी काम कर रहा हूँ, उनसे कुछ लोगों को काफ़ी ज़्यादा डर लग चुका है। डर ये लग चुका है कि एक तो फीस भाई साहब इसने इतनी कैसे रख दी कम, और दूसरा ये जिस तरीके से कंटेंट दे रहा है तो हमारी ना मार्केट में कोई बुक चल पा रही है, ना हमारी मार्केट में कोई CLASS NOTES चल पा रही है, तो ये थोड़ा सा डर लग रहा है लोगों को, जिसका भी जो है जवाब बहुत जल्द मैं दूंगा, बहुत अच्छे से, ठीक है। क्यों डर लगेगा? क्योंकि देखो ये जो बैच लॉन्च हुआ है ना, इस बैच की वजह से थोड़ा सा काफ़ी लोगों को परेशानी आ रहा है। और परेशानी क्या आ रहा है, इस बैच को मैंने स्टार्ट किया किससे, तो सीधा का सीधा मैंने स्टार्ट किया है स्टार्टिंग फ्रॉम ज्योमेट्री, ठीक। और ज्योमेट्री एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चा सबसे ज़्यादा फंसता है और सबसे ज़्यादा परेशान होता है, उसको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। जितने भी टीचर हैं ज्योमेट्री पढ़ा पढ़ा के थोड़ा बहुत अपना नाम कमा पाए हैं, ठीक है। अब दिक्कत यहाँ पर ये आ रही है ना कि उनका ज्योमेट्री का लेवल जो था या उनका कंटेंट था अपने आप में सबसे वीआईपी कंटेंट था, एक नंबर का कंटेंट था, लेकिन वो तब तक था जब तक ये बैच लॉन्च नहीं हुआ था। अभी जब से ये बैच लॉन्च हो गया है तो उनके कंटेंट का हो गया हालत खराब और फुस हो गया है। क्यों? क्योंकि मैं अगर आपको एक बात बताऊं तो वो लेते थे पहले की पहली दस शीटें या बारह शीटें, और हर शीट में उनके होते थे चार पन्ने, और चार पन्ने में उनका कहानी खत्म। चाहे कोई टीचर करियर will का है, चाहे कोई टीचर अनअकैडमी का है, मैं ओपनली बोलता हूँ, किसी के पेड कोर्सेज लेके देख लो और कंपेयर कर लो यार, मैं तो सामने बोलता हूँ कर लो कंपेयर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। किसी का भी पेड कोर्स लो, दस से बारह शीट देंगे, हर शीट में चार पन्ने होंगे, उस चार पन्ने में थ्योरी की एक लाइन नहीं लिखी होती है, खाली उल्टा सीधा सवाल लिखा होता है। और जो ये बड़े बड़े टीचर है ना, उनका कंटेंट कहाँ तक का होता है, तो एक टीचर है जिनका कंटेंट दो हज़ार अठारह तक का है, और एक भाई साहब है जो पाँच छः सालों से बढ़िया तरीके से वही कंटेंट को लपेटे जा रहे हैं बच्चों को दो हज़ार चौदह के। अनअकैडमी भी है, बहुत बड़ा ब्रांड है, उसके बारे में भी बाद में बातें करेंगे। कल की वीडियो जो आएगी ढंग की आएगी और ढंग से जिनकी जिनकी है ऐसी तैसी की जाएगी, उसके बारे में मैं कल बताऊंगा, बढ़िया से बताऊंगा मैं। तो अब दिक्कत यहाँ पर ये आ गई कि ये कंटेंट इनका इतना पुराना, अब यहाँ पर मैं जो कंटेंट दे रहा हूँ वो सबसे ज़्यादा अपडेटेड दे रहा हूँ, दो हज़ार बीस तक के सवाल दे रहा हूँ। अकेले अकेले ज्योमेट्री में पाँच सौ पन्ने का कंटेंट मैंने दे दिया है बच्चों को, ठीक है। और जो प्लानिंग है अभी और बढ़िया कंटेंट देने की है। अब बोलोगे सर पाँच सौ पन्ने का कैसे हो गया, तो देख भाई बात ऐसी है ना कि एक शीट में मेरे होते हैं कम से कम बीस से पच्चीस पन्ने, और दस शीटें दी हैं और कभी कम से कम चार पांच शीटें अभी और दूंगा। इसमें क्या होगा कि दुनिया की किसी किताब को वो एडवांस पकड़ेगा ना, चाहे वो स्क्रैबलर ही क्यों ना हो जो कैट में पढ़ाई जाती है, क्वांटम कैट सर्वेश कुमार ही क्यों ना हो, या टुच्चे मार्केट की किताबें हो जो पड़ी हुई हो रहती हैं रोड पे फेंकी हुई रहती है ना एडवांस math की, उसकी भी किताब क्यों ना उठा ले, उसको ढंग के क्वेश्चन इसमें मिलने वाले हैं। और क्वेश्चंस अगर होंगे तो सोचो उस तरीके के कंसेप्ट में मैं आपको बताऊंगा, ऐसा तो होगा नहीं कि क्वेश्चन आए और रटवा दिए, ठीक है। यानी कंसेप्ट पर भी बहुत तगड़ा काम हो रहा है। तो अकेले अकेले ज्योमेट्री में इतना भयंकर काम हो चुका है कि बस लोगों को डर लगने लगा है कि अगर ज्योमेट्री का एक टॉपिक इतना खतरनाक हो सकता है तो बाकी टॉपिक का उनका लेवल क्या रहेगा। और इस वजह से थोड़ी सी परेशानी मुझे होने लगी है क्योंकि कॉल काफ़ी ज़्यादा आने लगे हैं लोगों के, ठीक है। <laughs> तो उसको मैं हैंडल कर रहा हूँ, मेरी टीम हैंडल कर रही है और उसको हम हैंडल कर लेंगे, उसकी कोई दिक्कत की बात नहीं, आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो। और उसमें भी दिक्कत इस बात की है कि हम देते हैं बच्चे को पचास घंटे, ठीक है, और मान लो ज्योमेट्री को कोई टीचर पढ़ा रहा है तीस घंटे में, कोई पढ़ा रहा है चालीस घंटे में, कोई पढ़ा रहा है पचास घंटे में, शीटें वो दे रहे हैं पचास साठ पन्ने की, मैंने वहां पर शीट दे दी पाँच सौ पन्ने की, ठीक है, वो पढ़ा रहे हैं तीस घंटे में, मैं पढ़ा रहा हूँ पचास घंटे में, मैं पढ़ा रहा हूँ पूरा जीरो और हीरो लेवल सब कुछ, वो पढ़ाते सीधा मेंस लेवल, कहीं पर उल्टे सीधे जो भी आ गया शीट में आ गया, नाम बड़ा हो गया तो बस वही पढ़ाना है। अब वहीं पर उनको कष्ट आ रहा है, और कष्ट भी क्या आ रहा है भैया, देखो हमने इतनी चीज़ की फीस रखी है दो हजार, ठीक है, हमने इतनी चीज़ की फीस रखी है तीन हजार, ये बंदा सात सौ में कैसे पढ़ा सकता है? सबसे बड़ी बात यह है। और सबसे बड़ी बात है कि अगर वो चंद सवालों में या तीस घंटे में आपको इंस्पेक्टर बना रहे हैं, तो सोचो मैं आपको जो है सौ घंटे पढ़ा रहा हूँ ज्योमेट्री, तो मैं आपको इंस्पेक्टर तो क्या, मैं तो रैंकर बना दूंगा आपको, ठीक है। सबसे बड़ी बात हो गई कि नहीं हो गई? तो ये दिक्कत है, कुछ बातें हैं जो कल के वीडियो में मैं आपको स्पष्ट रूप से बताऊंगा। फिलहाल अभी इतना जान लो कि इस बैच ने सबकी बैंड बजाई है और सबकी बैंड बजा के रहेगा, ठीक है, क्योंकि मेरे को भाई साहब पैसे नहीं कमाने इस इंडस्ट्री से, सीधी सी बात बोलूँ तो। मार्कर पकड़ा है, टॉपर हूं और रैंकर हूं, सेलेक्टेड हूं तो सेलेक्टेड बना के जाऊंगा, रैंकर बना के जाऊंगा, बस इतना बात समझ लेना, ठीक है। तो शेरशाह मैथ स्पेशल बैच के बारे में आप जानते हैं, ठीक है, और मैथ स्पेशल बैच के जो है मैं आपको बता रहा हूं अभी भी सबसे कम फीस यही रहेगी, इससे ना एक रुपया कम करूंगा ना इससे ज्यादा करूंगा, ठीक है। सिक्स नाइन नाइन में कंप्लीट अरिथमेटिक कंप्लीट एडवांस आपको मिलेगा, नया बैच स्टार्ट हुआ है, ठीक है, इस वजह से इसके बारे में ज्यादा कुछ बोल नहीं रहा था। और कहां से आपको मिलेगा तो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन को डाउनलोड करके मिलेगा। ये दो इंक्वायरी दिए गए नंबर हैं, इन पे कॉल करके बेशक अच्छे तरीके से जो इंक्वायरी करनी है कर लीजिए। फायदा बता दूं आपको तो फायदा ये होगा कि दो हज़ार बीस तक का जो एग्जाम है, यानी अभी सीजीएल और सीएचएसएल का है, उसके सवाल भी मैंने इसमें अपडेट करवा दिए हैं, ठीक है। उसके बाद ज्योमेट्री की अपने आप में पूरे इंडिया पूरे वर्ल्ड में यूं बोल लो यूनिट कंटेंट है, पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, बैच लोगे PDF में देखोगे, स्टडी मटेरियल में देखोगे तो खुद ही समझ में आ जाएगा कि जितना मैं पूरे बैच का फीस बता रहा हूं ना, उतना तो अकेले अकेले ज्योमेट्री का होना चाहिए, ठीक। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर, तो आपको वैलिडिटी भी मैं क्या दे रहा हूं, तो दो महीने चार महीने छह महीने की नहीं, ता उम्र पूरी जिंदगी वैलिडिटी मिल रही है। जब तक पढ़ना चाहते हो तब तक पढ़ो, ये आपकी लाइफ टाइम वैलिडिटी है, कंटेंट की तो बात ही नहीं है। तो सभी चीजें आपको मिल जाएंगी बैच के बारे में, ठीक है। ये रही पूरी की पूरी जानकारी जो बच्चे पूछ रहे थे। शेरशाह बैच की वैलिडिटी लाइफ टाइम है, कंटेंट जीरो टू हीरो है, ठीक है, कंप्लीट अरिथमेटिक कंप्लीट एडवांस सब कुछ है। तो खुश रहिए, मस्त रहिए। बैच लेना होगा तो आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन डाउनलोड करके एनरोल कर लेंगे, ठीक। और बाकी जो आज की PDF है वो आपको टेलीग्राम पर हमारी डल जाएगी, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।